Welcome back again dear students, मैं हूं कुमार आज़ाद और आप लोगों का स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने YouTube channel a s k azad mechanical engineering पे। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का चैप्टर ऑप्टिक्स पढ़ने वाले हैं। ऑप्टिक्स में हम लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ रखा है जिसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसको भी ज़रूर देखिएगा। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं सूक्ष्मदर्शी को, ठीक है। और ये लाइव क्लास चलेगा। ये हिलसा में आप जानते हैं कि में इसको नहीं पढ़ाया जाता है, छोड़ दिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चंस इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं, डेरिवेशंस कम आता है, पर आपको दो नंबर में कुछ भी पूछा जा सकता है। फॉर्मूला भी पूछा जाता है, फॉर्मूला पे पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आता है। तो इसको हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों से आग्रह करता हूँ कि यदि आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने बच्चों से, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करिए। फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर जहाँ पे भी आप हैं इसको शेयर कर दीजिए। मैं आप लोगों को पाँच मिनट का वक्त देता हूँ, पाँच मिनट में इस इस लाइव सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि सब लोग आ जाएं, तब मैं इसको स्टार्ट करूँ। मैं पाँच मिनट के लिए वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। पाँच मिनट में आप इस चैनल, इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि थोड़ा सा जब सब लोग आ जाएं तो वो क्वेश्चन वगैरह पूछेंगे तो आपको ही फ़ायदा होगा। चलिए मैं इस वीडियो को थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए आपको समय देता हूँ।
Welcome back again dear students. पाँच मिनट से ज़्यादा हो गया पर मैं लौट आया हूँ और हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं optics class twelfth physics Hindi medium के लिए स्पेशली। हिंदी और इंग्लिश बस ऐसा ही भ्रम है, आप बुक की सहायता से हिंदी इंग्लिश दोनों में आप पढ़ सकते हो। जहाँ पे दिक्कत है आप बुक की मदद लीजिए और वहाँ देख लीजिए कि उसका इंग्लिश मतलब क्या है, ठीक है। साइंस में हिंदी अंग्रेजी कुछ नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे बिहार बोर्ड के बच्चे हैं जिनको बिल्कुल इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती है, तो उसके लिए हिंदी में पढ़ाना पड़ता है, ठीक है। तो आप बुक की मदद से हिंदी वाले बच्चे भी पढ़ सकते हैं, अंग्रेजी वाले बच्चे भी पढ़ सकते हैं। चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। क्या पढ़ना है आज हम लोग को? तो आज पढ़ना है सरल सूक्ष्मदर्शी, ठीक है। सरल सूक्ष्मदर्शी, इसको हम लोग सरल आवर्धक भी कहते हैं, ठीक है। तो इसको आज हम लोगों को पढ़ना है, सूक्ष्मदर्शी को हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको पढ़ना। यदि आप लोग नए हैं भाई चैनल पे तो ज़रा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साउंड आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है साउंड। साउंड नहीं आ रहा है? चलिए मैं एक मिनट इसको पॉज करके मैं चेक कर लेता हूँ साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
बिल्कुल साउंड एकदम क्लियर आ रहा है, कहीं साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। शांति से, बस शांति से और पेशेंस से सुना करो, अकबकाया नहीं करो तुरंत का तुरंत। बिल्कुल साउंड एकदम क्लियर आ रही है, किसी को दिक्कत नहीं हो रहा होगा। हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं सरल सूक्ष्मदर्शी। सरल सूक्ष्मदर्शी देखिए क्वेश्चन तो आता ही है इसमें, और अब इस बार आएगा कि नहीं आएगा कहा नहीं जा सकता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इसके फॉर्मूले पूछे लिए जाते हैं, कुछ और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इससे बनते हैं, वो भी पूछा जा सकता है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको डेरिवेशन बहुत ही रेयरली आता है कि आप सरल सूक्ष्मदर्शी का नामांकित चित्र बनाए, ये बहुत ही रेयरली आएगा, या फिर रे डायग्राम बनाए, ये भी बहुत ही रेयरली आता है। हाँ, न्यूमेरिकल क्वेश्चन एन सी ई आर टी ने ही भर भर के दे दिया है सूक्ष्मदर्शी पे, ठीक है। तो वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में भी आ सकते हैं, पिछले साल भी आया था, ठीक है, इस साल भी आ सकता है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं। न्यूमेरिकल क्वेश्चन के लिए ज़बरदस्ती टीचर फॉर्मूला बता देते हैं, पर फॉर्मूला बताने से काम नहीं चलेगा बिना डेरिवेशन के, क्योंकि फॉर्मूला में आपको मतलब ही नहीं पता लगेगा कब कौन सा फॉर्मूला लग जाता है, क्यों लग जाता है, कहाँ पे किसका मतलब क्या होता है। वो आप लोगों को बिल्कुल कितना भी कर लो, एक आध क्वेश्चन ज़बरदस्ती याद कर करके टीचर बनवा देते हैं बच्चों को, ठीक है, और उससे बच्चे खुश हो लिए, और वहाँ पर जाके एग्जाम में आप उनसे क्वेश्चन बनता नहीं है। तो ऐसे काम नहीं चलेगा, आपको डेरिवेशन देखना पड़ेगा। काफ़ी कुछ आप एन सी ई आर टी भी पढ़ोगे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशन है, उसने डायग्राम में कुछ बना रखा है, सिंबल्स कुछ और इस्तेमाल कर रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन उसने क्रिएट कर रखा है एन सी ई आर टी में। तो एन सी ई आर टी का बुक यदि खुद से आप पढ़ने की चेष्टा करोगे तो इसमें आपको कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक है। उसने कहाँ पे कौन सा अजम्पशन लिया उसने क्लियरली नहीं लिखा है, डायरेक्टली फॉर्मूला पे पहुँच गया है, ठीक है। तो ऐसा लगता है कि अलग अलग टीचरों ने मिलकर उस टॉपिक को लिखा है, तो डायग्राम किसी और ने बनाया है और सिंबल कुछ और इस्तेमाल किया और डेरिवेशन में कोई और सिंबल इस्तेमाल किया जा रहा है, तो पता ही नहीं लग रहा है, बच्चे अच्छे ढंग से समझ नहीं सकते एन सी ई आर टी बुक पढ़ के, ठीक है। बहुत सारे और भी बुक है, एन सी वर्मा वगैरह है, जिससे आप पढ़ के आप इजीली समझ सकते हो चीज़ों को, ठीक है, पर आप लोग पढ़ोगे नहीं उसको, हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए क्या है भाई। सरल सूक्ष्मदर्शी तो बहुत ही आसान होता है, सरल सूक्ष्मदर्शी में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सरल है, बिल्कुल सरल है। ये क्या है? सरल आवर्धक है। ये सिर्फ और सिर्फ एक मैग्नीफाइड लेंस होता है, एक उत्तल उत्तल लेंस होता है। उत्तल लेंस ऐसा जो जिससे आप बचपन में कागज जलाया करते थे, वही वाला लेंस, वो और कुछ नहीं, सरल सूक्ष्मदर्शी ही होता था, जिससे आप आंख में लगा के आप बड़े बड़े अक्षरों को बना के देखा करते थे, पढ़ा करते थे कॉपी पे, वही है आपका सरल सूक्ष्मदर्शी। ठीक है, तो सरल सूक्ष्मदर्शी और कुछ नहीं होता है, बस एक उत्तल लेंस होता है। साफ साफ लिखा हुआ है, एक कम फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस होता है। फोकस दूरी कम होना ही चाहिए, फोकस दूरी कम रहेगा क्योंकि हमें फोकस के अंदर रखना है ऑब्जेक्ट को। फोकस दूरी ज़्यादा रहेगा तो हमें चीज़ों को ढंग से नहीं देख पाएंगे। तो ये है आपका, ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी एक तरह से बन गया है कि भैया जो सरल सूक्ष्मदर्शी होता है उसमें जो उत्तल लेंस लगा रहता है उसका फोकस दूरी कैसा रहता है, तो फोकस दूरी कम होता है। अब आवाज़ वगैरह क्लियर सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है ये बता दीजिए कमेंट में, कहीं किसी को समस्या वगैरह हो रहा है तो बता दीजिए। तो ये है आपका सरल सूक्ष्मदर्शी जिसमें फोकस दूरी कम होता है और ये एक उत्तल लेंस है। देखो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक में ढेर सारे ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बढ़ रहे हैं। ठीक है, बहुत अच्छा, सबको आवाज़ सुनाई दे रही है। तो उत्तल लेंस इसमें होता है और उसका फोकस दूरी कम होता है। मैं इंतजार कर रहा हूँ कि और भी बच्चे जुड़ जाएं, अभी सब लोग अच्छे आराम कर रहे होंगे। और ये देख ली देख ही सकते हो आप किसी भी क्लास का, किसी भी कोचिंग का, आप हिलसा के किसी भी कोचिंग का प्रीवियस ईयर के नोट्स को आप उठा लीजिए, उसमें ये सब चीज़ नहीं पढ़ाया गया होगा, आप चेक कर लेना। तो इसको और भी बच्चे अगर हैं उनको भी बता दीजिए कि वो भी कर लें, क्लास लाइव कर लें, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन बाद में हो जाएगा। ठीक है, फिर रिकॉर्डेड वीडियो तो ढेर सारा पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, तो लाइव ही कोशिश कीजिए कि आप आप क्लास करें। तो हम लोग दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन गया कि सरल सूक्ष्मदर्शी में सिंपल एक उत्तल लेंस होता है जिसकी फोकस दूरी बहुत ही कम होती है। इसमें करते क्या है, इसमें हम वस्तु को फोकस पर या फोकस एवं प्रकाशीय केंद्र के बीच रखते हैं, या फोकस यानी कि फोकस के अंदर रखते हैं। जो वस्तु, ये देखो वस्तु है, फोकस इसका कहीं यहाँ पे है, फोकस के अंदर हम वस्तु को रख देते हैं। ये माल एक सिंपल सा उत्तल लेंस होता है। और उत्तल लेंस में आप जानते हैं, बचपन में पढ़ा था टेंथ क्लास में कि उत्तल लेंस के फोकस के अंदर यदि किसी वस्तु को रख देते हैं तो उस वस्तु का प्रतिबिंब बनता है और और सीधा बनेगा और काल्पनिक बनेगा और वस्तु की तरफ ही बन जाएगा। इतने सारी चीज़ें हम लोगों ने लेंस में पढ़ा था क्लास टेंथ में। यदि फोकस के अंदर रहता है क्या क्या चीज़ बनता है, तो फोकस के अंदर रहता है तो प्रतिबिंब वस्तु की तरफ ही बन जाता है, आवर्धित बनता है, काल्पनिक बनता है और बड़ा बनता है। ये चार चीज़ें आप जानते हो। तो ये भी एक तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सरल सूक्ष्मदर्शी होता है वो कैसा प्रतिबिंब बनाता है। तो ये देख ही रहे हो आप लोग कि ये आभासी प्रतिबिंब है, बड़ा तो बनाएगा ही, सूक्ष्मदर्शी है तो बड़ा ही तो बनाना ही उसको, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है। ठीक है, तो आवर्धित बनाएगा, आवर्धित मतलब बड़ा, ठीक है, उल्टा प्रतिबिंब बनाएगा, उल्टा सॉरी सीधा प्रतिबिंब बनाएगा और काल्पनिक प्रतिबिंब बनाएगा। काल्पनिक है, काल्पनिक प्रतिबिंब सारा सीधा होता है, जानते ही हो, तो सीधा जैसा ये ऑब्जेक्ट है वैसा ही आपको बड़ा सा दिखेगा, पर ये काल्पनिक प्रतिबिंब होगा। तुम आंख लगा के देख रहे हो, ठीक है, यहाँ से देख रहे हो तो भैया आपको यह ऑब्जेक्ट अगर दिखना है तो ये ऑब्जेक्ट दिखना है तो इससे रे जाना पड़ेगा तुम्हारे आँख तक, तो एक सीधी किरणें गया, ढेर सारे किरणें जाएगा, जिसमें से मैंने एक पैरेलल रे लिया है जो फोकस से होकर चला गया और एक जो जो ऑप्टिकल सेंटर से गया वो सीधा सीधा निकल गया, ठीक है। इसी को हमने पीछे बढ़ाया तो पीछे जाके जहाँ पे कटा वहीं पे इसका इमेज बना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या क्या नोट किया कि वस्तु को हमको कहाँ रखना है भाई, तो हमें फोकस के अंदर रखना है, ठीक है, फोकस के अंदर रखना है वस्तु को सरल सूक्ष्मदर्शी में। इससे प्रतिबिंब कैसा बनता है भाई सरल सूक्ष्मदर्शी में, तो ये भी आपको याद रखना है, सीधा बनता है, आवर्धित बनता है और काल्पनिक बनता है। सीधा, आवर्धित और काल्पनिक बनता है। तो ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने कवर कर दिया आपके। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मतलब ये नहीं होता है कि हजार को खा के रटवाते रहें, इस प्रकार से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं। अब इसके डेरिवेशन पे आते हैं हम लोग। इसमें डेरिवेशन क्या है भाई, तो डेरिवेशन है मैग्निफिकेशन निकालना, कितना ज़्यादा आप जो आप लेंस बना के दिए हो हमें वो कितना मैग्नीफाई करता है, कितना आवर्धित करता है, कितना गुना बड़ा प्रतिबिंब बना सकता है। जितना बड़ा गुना बड़ा प्रतिबिंब बनाएगा उतना अच्छी बात, उतना अच्छा वो सूक्ष्मदर्शी है, ठीक है। तो ये हमारा, हम मार्केट में जाएंगे पूछेंगे कि भाई कितना गुना बड़ा ये बना देगा, तो ये हमको जब बेचना है तो हमको ये बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले मैं आप इस डायग्राम को देखिए, समझिए कि ये ऑब्जेक्ट है और इसका लेंस से जो डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमने यू कहा है, इसका इमेज यहाँ पे बन रहा है, इसको हमने इमेज डिस्टेंस भी कहा है, और ये फोकस तो है ही, फोकस को एफ तो कहीं लो, कहीं भी फोकस रहेगा, इस साइड भी रहेगा फोकस और इस साइड भी रहेगा, दोनों तरफ एफ एफ रहेगा, ठीक है। अब सर सरल सूक्ष्मदर्शी से आवर्धन निकालना, सरल सूक्ष्मदर्शी और कुछ नहीं, एक सिंपल सा उत्तल लेंस होता है, तो उत्तल लेंस वाला ही मैग्निफिकेशन वाला फॉर्मूला लग जाएगा। उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस का ही आवर्धन का फॉर्मूला आप यहाँ पे लगा सकते हो, तो लगाइए। सिंपल सा आप लेंस का फॉर्मूला जानते हो, लेंस के आवर्धन का एम इक्वल टू होता है we you, ये होता है ना, एम इक्वल टू होता है we by you. पर अच्छा नहीं लगा देख के हमें, अच्छा इसलिए नहीं लगा क्योंकि हम अगर आप मार्केट से खरीदने जाओगे और आपको कहा जाएगा कि मैग्निफिकेशन इसका इतना है, तो देखिए यहाँ पे भी है और यू है, भी और यू ये दो चीज़ें परिवर्तनशील है। परिवर्तनशील मतलब भैया और एक है प्रतिबिंब की दूरी और एक है वस्तु की दूरी, तो ये दोनों बदल सकता है ना, जरूरी थोड़ा ना कि आप प्रतिबिंब एक ही जगह पर बनेगा या फिर वस्तु को तुम हर वक्त एक ही जगह पर रखोगे, तो ये बदलता रहेगा। तो बदलता रहेगा तो मैग्निफिकेशन जहाँ से दुकानदार से खरीदने जाओगे मैग्निफिकेशन आपको बता सकता है क्या? ये तो कहेगा कि भैया तुम जहाँ पे वस्तु रखोगे उसके अनुसार बनेगा, ठीक है। तो वो क्लियर कट मैग्निफिकेशन आवर्धन नहीं बता पाएगा, और आपको चाहिए आप खरीदने जाओगे तो कहोगे कि नहीं हमको इसको बताओ कितना बड़ा बनाएगा तब हम खरीदेंगे। तो इसके लिए उस, इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो इस फॉर्मूले में।
ठीक है। ये फॉर्मूला में कैसे कन्वर्ट होगा, तो यहाँ से देख लीजिए, आप लेंस फॉर्मूला लगाइए। मैग्निफिकेशन का तो फॉर्मूला आप जानते ही हैं कि m equal to होता है v by you. आप v by you का वैल्यू आप निकालिए किससे, लेंस फॉर्मूला से। लेंस फॉर्मूला क्या होता है भाई, तो one by V minus one by U equal to one by F. इसमें हमने क्या किया, दोनों तरफ एल एच एस और आर एच एस साइड दोनों तरफ हमने v से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ v से मल्टीप्लाई करेंगे वन हो जाएगा, यहाँ पे v से मल्टीप्लाई करेंगे v by you हो जाएगा, और यहाँ पे v से मल्टीप्लाई करेंगे v by F हो जाएगा। ये v by you को हमने क्या लिखा हुआ है यहाँ पे m, तो हमने v by you की जगह पे क्या लिख दिया, m लिख दिया। एक के एक छोड़ दिया, एस के इसको छोड़ दिया, इसको इसको छोड़ दिया। M निकालना तो m को इधर इधर लेके जाओ तो m equal to निकल के आएगा one minus V by F. क्या निकल के आया, one minus V by F. ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है और ये शाश्वत सत्य है, ऐसा नहीं कि यहीं पे है सिर्फ, हर जगह मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यही होता है, ठीक है। हर जगह जहाँ आपने अपने लेंस बेसिक पढ़ा था, यहाँ देखो हमने लेंस फॉर्मूला इस्तेमाल किया है, जो कि लेंस फॉर्मूला सारे लेंस के थिन लेंस के लिए सही है ये फॉर्मूला, और ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है, ये भी सारे लेंस के लिए सही है, सारे सारे थिन लेंस के लिए सही है। हमने ड्राइव कर रखा है इस फॉर्मूले को। अब ये यानी कि ये सारे लेंस के लिए सही है, तो ये आपका जो सरल सूक्ष्मदर्शी है ये भी एक उत्तल लेंस ही है, तो यहाँ पे भी ये फॉर्मूला सही है, ठीक है। बस इसमें थोड़ा सा और करेंगे क्योंकि यहाँ पे भी भी आया हुआ है और भी हमको अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि ये प्रतिबिंब की दूरी है, प्रतिबिंब की दूरी बदलता रहेगा बदलता रहेगा तो मैग्निफिकेशन ही बदल जाएगा। तो आपको एक फिक्स वैल्यू लेकर आपको काम करना है, ठीक है, ताकि आप निकाल के बता दीजिए, बाकी आप उसके अनुसार चेंज करते रहिए, ठीक है। तो भैया हम चाहते क्या हैं, कोई इमेज कहाँ बनाना चाहते हैं, ठीक है, फाइनल इमेज कहाँ बने। तो फाइनल इमेज जो बन रहा है वो आपकी आंख के जितना निकट बनेगा उतनी अच्छी बात। जो फाइनल इमेज बन रहा है वो अपने आपकी आंख के जितने नज़दीक बनेगा उतनी अच्छी बात। क्यों अच्छी बात भाई, नज़दीक रहेगा तो अच्छी बात है ना, दूर रहेगा तो छोटा दिखेगा, नज़दीक रहेगा बड़ा दिखेगा, क्योंकि आपकी आंख में भी तो एक लेंस है, जितना दूर रहेगा उतना छोटा ही प्रतिबिंब बनाएगा वो, ठीक है, उसमें भी तो उत्तल लेंस होता है। तो जितना नज़दीक हम रख सकते हैं उतना बढ़िया बात। तो हम प्रतिबिंब को कितना नज़दीक रख सकते हैं आँख के, तो आँख के बहुत नज़दीक रखने से, बहुत ज़्यादा नज़दीक रखें तो पच्चीस सेंटीमीटर ज़्यादा नज़दीक तो ला ही नहीं सकते। पच्चीस सेंटीमीटर से ज़्यादा नज़दीक अगर प्रतिबिंब बन गया तो हम उसको देख ही नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारे आँख का न्यूनतम दूरी जहाँ तक वो देख सकता है वो है पच्चीस सेंटीमीटर। पच्चीस सेंटीमीटर इसी को मैंने पिछले क्लास में पढ़ाया था कि इसको डी के बराबर हम लोग कहते हैं, जो न्यूनतम दूरी होता है डिस्टिंक्ट विजन का, जो मैंने पढ़ाया था पिछले ही क्लास में। चलो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे मैंने पढ़ाया था न्यूनतम दूरी डिस्टिंक्ट विजन का। देखो, समान व्यक्ति के लिए स्पष्ट दर्शन की की अल्पतम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर होता है, जिसको हम डी से डिनोट करते हैं, कैपिटल डी से। तो डी का वैल्यू सदैव कितना होगा, पच्चीस सेंटीमीटर होता है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। चलिए इसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग क्या कर देते हैं, भी डी रख देते हैं, चलिए ये है हमारा, यहाँ पे हमने v की जगह पे क्या रख दिया, माइनस डी। माइनस डी क्यों रख रहे हैं, क्योंकि वैल्यू रखना है ना पच्चीस सेंटीमीटर। देखो इमेज किस डायरेक्शन में बन रहा है, इमेज इस डायरेक्शन में बन रहा है, निगेटिव डायरेक्शन में बन रहा है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है? तो निगेटिव डायरेक्शन v की जगह पे हमने कितना वैल्यू रख दिया, माइनस डी, ठीक है। माइनस डी मतलब माइनस पच्चीस सेंटीमीटर रख दिया, माइनस डी रख दो वैल्यू, तो आपका मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला आता है m equal to one plus D by F. ये आपका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आ गया। सरल सूक्ष्मदर्शी का आपको निकालना पड़ेगा कि आवर्धन निकाल के बताइए, तो इस फॉर्मूले से आपको निकालना है। ये सिंपल सा फॉर्मूला है क्योंकि ये फॉर्मूला में याद रहता है, तो इस फॉर्मूले से हम कंपेयर करके ये फॉर्मूला बना सकते हैं, m equal to one plus D by F। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में डायरेक्ट फॉर्मूला पूछा जा सकता है, इसे न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है, ठीक है। हाँ, एफ तो आपको देगा कि उसको बताएगा कि भैया जो हम उत्तल लेंस इस्तेमाल कर रहे हैं उसका फोकस फोकल दूरी फोकस दूरी कितना है, वो बताएगा क्वेश्चन में, ठीक है। बस डी का वैल्यू वो नहीं बताएगा, तो डी का वैल्यू आपको याद होना चाहिए। डी का वैल्यू कितना होता है, पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पे आप इस प्रकार से एक फॉर्मूला आपका बन गया है और इसको आपको याद करना है, ठीक है। इसको आप लोग शेयर कर दीजिए क्योंकि आप थोड़ा सा और धीरे धीरे मुश्किल होता चला जाएगा। एक आसान चीज़ हम लोगों ने पढ़ लिया, इसको आप खुद से भी पढ़ के समझ सकते थे किताब से, पर इसके आगे की चीज़ें और तकलीफ देह होने जा रही है, ठीक है। इसमें कहीं किसी को समस्या है तो पूछ सकता है कमेंट सेक्शन में, यहाँ तक किसी को समस्या है तो पूछ सकता है, ठीक है। इसके आगे मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देता हूँ। क्वेश्चन कहाँ गया, क्वेश्चन गायब हो गया सर, सूक्ष्मदर्शी वाला क्वेश्चन गायब हो गया। आसान सा है, ऐसे ही बना भी सकते हो खुद से, बस वैल्यू देना है, एफ का वैल्यू देते जाओ, आंसर मैग्निफिकेशन आता जाएगा, ठीक है। तो आपके बुक वगैरह में है तो उस क्वेश्चन को आप बना सकते हैं। दूसरा तकलीफ यहाँ पे होता है, तो आगे मैं जब तो पढ़ाऊंगा थोड़ा सा इसको शेयर कर दीजिए आप लोग, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। मैं आपसे एक मिनट का ब्रेक लेता हूँ, थोड़ा पानी वगैरह पी लूँ।
चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं करते हैं हम लोग। अगला हम लोग को पढ़ना, देखिए क्या है अगला तकलीफ क्या है कि आवर्धन आपने निकाल लिया, पर आवर्धन यदि इमेज इनफाइनाइट पे बन रहा है तब ये सब सारा लोचा गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। जब इनफाइनाइट पे इमेज बनता है तो सारा का सारा लोचा गड़बड़ हो जाता है, ये फॉर्मूला नहीं लगता है। जब इमेज इनफाइनाइट पे बनता है, अनंत पे बनता है, तो ये सारे फॉर्मूले काम नहीं करते, ठीक है। तो वहाँ पे हम जो मैग्निफिकेशन का जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है m equal to V by U, ठीक है, वहाँ पे काम नहीं करता, क्योंकि v कहाँ कितना लोगे, इमेज कहाँ बन रहा है, इनफाइनाइट पे बन रहा है, या फिर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रहेगा तब भी नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो सही ढंग से ये फॉर्मूला काम नहीं करता। तो उसके लिए हम अगर वस्तु या फिर प्रतिबिंब कुछ भी रहेगा तो आपका ये काम नहीं करेगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके लिए करते हैं कि भैया अगर वस्तु अनंत पे है, जल्दी जल्दी सब लोग आ जाओ ताकि मैं आगे शुरू करूं। मैं सरल सूक्ष्मदर्शी ही पढ़ा रहा हूं। सरल सूक्ष्मदर्शी में यदि वस्तु या प्रतिबिंब अनंत पे रहता है तो वहां पे लीनियर मैग्निफिकेशन, आप जो पढ़े हो ना m, और m का डेफिनेशन, m क्या होता है, m होता है प्रतिबिंब की ऊंचाई एच डैश बाई एच, ये होता है m, यही पढ़े हो, ठीक है। और ये बराबर डेरिवेशन करके ये बराबर लेके आया था तुम we by you के लेंस के लिए, ठीक है। पर ये फॉर्मूला ये लीनियर मैग्निफिकेशन होता है, ठीक है, रेखीय आवर्धन, लीनियर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है ये। और ये आप जानते हो कि जब वस्तु या फिर प्रतिबिंब अनंत पे बनेगा, अनंत पे प्रतिबिंब बनेगा, तो यहाँ पे v का वैल्यू आप अनंत दे दोगे तो फिर मैग्निफिकेशन अनंत आ जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपका काम नहीं करता है। तो इसके लिए एक और मैग्निफिकेशन आवर्धन का फॉर्मूला पढ़ते हैं, और वो पढ़ते हैं हम कोणीय आवर्धन, एंगुलर मैग्निफिकेशन। क्या पढ़ते हैं? कोणीय आवर्धन, एंगुलर मैग्निफिकेशन, ठीक है। एक हम कोणीय आवर्धन पढ़ते हैं, एंगुलर मैग्निफिकेशन पढ़ते हैं। सब लोग आ गए? चलिए तो इसको शुरू करते हैं। देखो मैं क्या बता रहा हूं भाई कि अब हमने पढ़ा यहाँ तक, हमने अभी तक क्या पढ़ा भाई, तो हमने अभी तक पढ़ा कि सरल सूक्ष्मदर्शी का लीनियर आवर्धन तो निकाल लिया हम लोगों ने one plus D by F, पर वस्तु यदि अनंत या प्रतिबिंब अनंत पे अगर बन जाए तो वहां पे आपका लीनियर मैग्निफिकेशन वाला फॉर्मूला काम नहीं करता। तो एक, एक नया मैग्निफिकेशन हमें पढ़ना है, तो सबसे पहले हम उसको पढ़ें, उसके बाद हम उसको निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले उसको पढ़ें तो क्या है बात, तो आवर्धन जब वस्तु कहाँ पे हो, प्रतिबिंब कहाँ पे हो, वस्तु नहीं प्रतिबिंब कहाँ पे हो, अनंत पे है। तो ऐसी स्थिति में हम कोणीय आवर्धन निकालते हैं, आवर्धन से काम नहीं चलता है, कोणीय आवर्धन निकालते हैं। इसको थोड़ा सा समझ लीजिएगा, कॉम्प्लिकेटेड चीज है।
ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है कोणीय आवर्धन, पहले क्या होता है उसको हम डिफाइन कर लेते हैं कि कोणीय आवर्धन क्या होता है। कोणीय आवर्धन होता है कि भैया इमेज, ये आपका लेंस है, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, है कि नहीं, ये ऑब्जेक्ट है आपका। तो यहाँ से एक रे आ रहा है, ये फोकस पे रखा हुआ है, फोकस पे रखेगा तो इमेज कहाँ पे बनेगा, इनफाइनाइट पे बनेगा। इनफाइनाइट पे इमेज बन रहा है, इनफाइनाइट पे, पे जो इमेज बनता है, देखो इनफाइनाइट पे इमेज बन रहा है, ये आया फोकस चला गया और ये इस तरह से निकल गया, सीधा सीधा बन गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखें तो ध्यान से, तो यहाँ पे मैंने ये जो एंगल बना रहा है इसको हमने थीटा आई लिखा है, I for image, image द्वारा बनाया गया एंगल, ठीक है। और जितना ये वाला रहेगा उतना ही ये वाला एंगल रहेगा शीर्षाभिमुख कोण से, जितना इधर वाला एंगल रहेगा उतना ही इधर वाला एंगल रहेगा शीर्षाभिमुख कोण से, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग और भी आ, काम करते हैं, एक और यहाँ पे करते हैं। अगर हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट का देखें तो ऑब्जेक्ट मान लेते हैं एच हाइट का है, और ये आंख पे थीटा not या theta O, O for object angle बना रहा है, ठीक है। तो हम लोग पहले कुछ लिख लेते हैं, वस्तु की ऊंचाई हमने एच माना, प्रतिबिंब की ऊंचाई एच डैश, ठीक है। टैन थीटा ओ की अगर बात करें, यहाँ से अगर निकालें टैन थीटा ओ, तो यहाँ से आप लोग को दिख रहा है ये डी क्या है भाई, तो ये जो वस्तु को हमने रखा है वो आपकी आँख के न्यूनतम दूरी पर रखा है, जहाँ पे आप देख सकते हो, जिसको हम डी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका टैन थीटा ओ किसके बराबर आ जाएगा, एच बाई डी के बराबर, ठीक है। और जानते हो ये थीटा ओ बहुत छोटा एंगल होता है, इसलिए हम टैन थीटा को थीटा के बराबर भी लिख देते हैं, तो ऐसे हमने लिख दिया, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत किसी को। अब मैग्निफिकेशन की अगर बात करें तो मैग्निफिकेशन क्या होता है भाई, तो एच डैश बाई एच होता है। लीनियर मैग्निफिकेशन की बात करें तो एच डैश बाई एच होता है, और ये we by you के भी बराबर होता है, ये भी हम जानते हैं। अब थीटा आई यहाँ पे अगर tan theta I tan theta I पे चलें तो टैन थीटा आई देखो ये इमेज बन रहा है, मान लेते हैं एच डैश वो इमेज बहुत बड़ा है तो फिलहाल तो उसका वैल्यू एच डैश ले लेते हैं, और ये बन कहाँ पे रहा है, भी पे बन रहा है, भी है ना, इमेज है ना वो, तो इमेज का दूरी कितना है भी, तो एच डैश बाई भी हमने लिख लिया। भी किस डायरेक्शन में है, तो इस डायरेक्शन में, नेगेटिव डायरेक्शन में, तो हमने उसकी जगह पे माइनस भी लिख लिया है, ठीक है। अब एच डैश को हमने क्या लिख लिया है, तो एच डैश बाई एच, यहाँ से देखिए थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ, चलिए देखते हैं, H dash by V, H dash by यहाँ से जरा निकालिए, एच डैश बाई we अगर यहाँ से निकालें तो एच डैश बाई we अगर हम निकालते हैं, ये भी को हम इधर लेके चल जाते हैं, ये बराबर होता है एच बाई you के, तो हमने उसको क्या लिख दिया, एच डैश बाई we को हम क्या लिख रहे हैं हम लोग, एच बाई you लिख दे रहे हैं, ठीक है। एच डैश या फिर क्या कर लो आप लोग, यहाँ से देखिए एच डैश है, एच डैश बाई हमारा क्या गया माइनस बी, इसको हमने इस तरह से लिख लिया, ठीक है।
इस प्रकार से हमने लिख लिया, इस प्रकार से हमने मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके एच डैश बाई we को हमने हटा के हमने इस प्रकार से इस फॉर्मूले को इसमें कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो ये किसके बराबर आ गया, एच बाई you के। फाइनली किसके बराबर आ गया ये, एच बाई you के, माइनस you के, बाय the way minus भी है ना यहाँ पे। तो ये theta i, tan theta i को क्या हम लिख दिया, थीटा आई, क्योंकि एंगल बहुत छोटा है। तो ये एक और फॉर्मूला, एक तो ये आ गया आपका थीटा ओ, और थीटा आई क्या आ गया आपका, थीटा आई आ गया है एच बाई माइनस you, ये आ गया आपका, ठीक है। दो चीजें आ गया, ठीक है। अब u कहाँ है भाई, तो ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा था तुमने, तो फोकस पे रखा था, तो u की जगह पे हमने क्या रख दिया है, minus F, minus F, u की जगह पे क्या रख दिया, माइनस एफ, तो माइनस माइनस कट गया, तो ये क्या आ गया, थीटा आई क्या आ गया, H by F, H by F. और एंगुलर मैग्निफिकेशन जो होता है ये होता है एंगुलर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला। एंगुलर मैग्निफिकेशन कहता है कि भैया कितना एंगल बना रहा है इमेज बाय कितना एंगल बना रहा है ऑब्जेक्ट, दोनों का रेशियो ही एंगुलर मैग्निफिकेशन कराता है। तो एंगुलर मैग्निफिकेशन ये होगा। अब थीटा आई हम निकाल चुके हैं यहाँ से एच बाई एफ, और थीटा ओ भी निकाल चुके हैं यहाँ से एच बाई डी, और एच बाई डी ये आ गया, यहाँ पे एच एच कट जाएगा और निकल के आ गया क्या क्या डी बाई एफ, ठीक है। क्लियर हो गया एंगुलर मैग्निफिकेशन। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो आप फॉर्मूला याद रखिए, m equal to angular magnification जो होता है उसका m equal to, यहाँ पे एंगुलर मैग्निफिकेशन है और वो डी बाई एफ के बराबर होता है। डी ऑब्वियस ही बात है, डी क्या है भाई, तो डी जहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट रखा हुआ है सबसे नज़दीक में जहाँ पे रखा हुआ वहाँ पे है डी है, ठीक है, डिस्टिंक्ट विजन है, ठीक है, जहाँ पे आपको सबसे नज़दीक में दिख जाए तो वो डी बाई एफ है। अगर आप देखो मैग्निफिकेशन जो हमने पहले निकाला था, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैग्निफिकेशन कितना आया है, m equal to one plus D by F, और जब इमेज इनफाइनाइट में बनता है तो कितना होता है, डी बाई एफ। तो एक चीज़ क्लियरली आपको दिख गया कि इमेज जब इनफाइनाइट में बनेगा तो एक से मैग्निफिकेशन कम जाता है। ये भी एक अपने आप में एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। जब इमेज इनफाइनाइट पे बनता है तो मैग्निफिकेशन एक से कम जाता है, कम गया है ना, दिख रहा होगा आपको। तो ये चीज़ हमने नोट करके लिखा भी है। एक और चीज़, एक नोट है, प्रकाशीय यंत्रों में प्रश्नों में हम प्रतिबिंब को अनंत पे मानते हैं। जितने भी प्रकाशीय यंत्र वाले जितने भी क्वेश्चन है उसमें सभी में प्रतिबिंब को कहाँ मानते हैं, अनंत पे मानते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको यही फॉर्मूला इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए ये फॉर्मूला ड्राइव करके लाया गया क्योंकि यही फॉर्मूला आपका यूज में आएगा। डी बाई एफ, डी का वैल्यू भी फिक्स है, पच्चीस सेंटीमीटर होता है, और एफ जो भी लेंस रहेगा उसका एफ फोकस दूरी वो देगा। तो आप मैग्निफिकेशन निकालते रहिएगा। यहाँ पे कंपेयर करके मैंने लिखा हुआ है और दो आपको नोट भी लिखा हुआ है। क्या क्या नोट लिखा हुआ है, एक फॉर्मूला ये आया और एक फॉर्मूला ये आया। ये कब आया, जब अनंत रहेगा तब, और ये जब सिंपल अनंत पर नहीं रहेगा वस्तु, फोकस के अंदर रहेगा तब, ठीक है। और प्रतिबिंब जब अनंत बनेगा, प्रतिबिंब जब अनंत पर बनेगा मतलब फोकस पे ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और इसमें फोकस के अंदर है ऑब्जेक्ट, ठीक है। क्या मैंने बताया कि प्रतिबिंब के अनंत पर होने की स्थिति में आवर्धन सामान्य की तुलना में एक कम होता है।
ठीक है, आवर्धन क्या हो गया, घट गया है। अगर प्रतिबिंब अनंत पर बनता है तो आवर्धन एक और कम हो जाता है, परंतु प्रतिबिंब को देखना आसान होता है, इसलिए हम प्रतिबिंब को कहाँ बनाते हैं, अनंत पर बनाते हैं। आवर्धन जरूर कम गया पर देखने में बड़ा सहूलियत होता है, इसलिए हम प्रतिबिंब को कहाँ बनाते हैं, अनंत पे बनाते हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन में कहीं भी पूछा जा सकता है कि आखिर भाई अनंत पे वस्तु बनता है तो आवर्धन एक से कम जाता है, फिर भी हम प्रतिबिंब क्यों अनंत पे बनाते हैं, क्योंकि देखने में हमें सहूलियत होती है। उसके बाद आपका ये देखो एक और क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सरल सूक्ष्मदर्शी का अधिकतम आवर्धन नो होता है। ठीक है, याद रखना कि सरल सूक्ष्मदर्शी Simple Microscope का आवर्धन, ये जीके का क्वेश्चन है, आवर्धन, इसलिए ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कभी भी टपक के आ सकता है। सरल सूक्ष्मदर्शी का अधिकतम आवर्धन कितना होता है, नो होता है। ठीक है, तो ये भी एक अपने आप में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। चलिए, तो ये यहाँ तक ये इंपॉर्टेंट चीज था, सरल सूक्ष्मदर्शी आसान था, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए इसको तो बिल्कुल सब लोग छोड़ ही देते हैं भगवान भरोसे। थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड है पर क्वेश्चन यही से आता है। आप देख लो एन सी ई आर टी का बुक भर भर के क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन होगा यहाँ से, और न्यूमेरिकल क्वेश्चन तब तक नहीं बनेगा आपसे, आप हर किसी में याद करोगे, टीचर ने बता दिया आपसे क्वेश्चन वो बनेगा, फिर अगला क्वेश्चन में जाओगे फिर फंसोगे, फिर इसमें टीचर बताएगा, कोई फीलिंग नहीं आ पाएगा कि हम फॉर्मूला जबरदस्ती का लगा रहे हैं, कहाँ पे क्या है वो पता नहीं लगता है। लेकिन एक बार आप मुझसे पढ़ लोगे, इस चीज़ को पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाना है हमें, ठीक है, और कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला आखिर वो है क्यों, कहाँ से, इससे सारी चीज़ें हम लोग को समझ में आ जाएगा। चलिए Compound Microscope, ठीक है, इसको देख लेते हैं। अपने दोस्तों वगैरह को बुला लीजिए भाई कि Compound Microscope फिर कोई पढ़ाएगा नहीं आपको, ये भी जान लो, कहीं पे पढ़ाने वाला नहीं है। यहाँ तक मैं कोटा में गया था तो वहाँ भी टीचर ने इसको नहीं पढ़ाया था, छोड़ दिया था, क्योंकि ये जेई वगैरह के सिलेबस में है ही नहीं, रहता तो पढ़ाता, तो इसको ये था ही नहीं, इसलिए इसको पढ़ाया भी नहीं गया था हम लोगों को। तो चलिए देखते हैं, कोटा में नहीं पढ़ाया गया, पटना में पढ़े वहाँ भी नहीं पढ़ाया गया, ठीक है, हिलसा में तो कोई पढ़ाता ही नहीं है। चलिए देखते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी क्या होता है इसको। और एक चीज़ और जानिए कि क्लास टेंथ में जब मैं पढ़ रहा था ना, तो बिहार बोर्ड के सिलेबस में क्लास टेंथ में ही था, तो क्लास टेंथ में ही मैंने इसको खुद से पढ़ा था, ठीक है, इतना ज़्यादा नहीं था टैन थीटा वगैरह का, लेकिन वो सारी चीज़ें कंस्ट्रक्शन वगैरह डायग्राम वगैरह सब था, और मैंने खुद से सारी चीज़ें पढ़ा था, क्योंकि जानते हो जब इलेवंथ ट्वेल्थ में पढ़ाने वाला अभी कोई नहीं है, तो उस वक्त टेंथ में जब ये सिलेबस में था तब उस वक्त कौन पढ़ाते थे, कोई नहीं। चलिए देखते हैं सरल सूक्ष्मदर्शी और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में क्या अंतर होता है। सरल सूक्ष्मदर्शी में एक उत्तल लेंस था, यहाँ पे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो उत्तल लेंस होते हैं।
और क्यों होते हैं? तो सरल सूक्ष्मदर्शी में आवर्धन कम होता है, ठीक है। अधिक आवर्धन के लिए हम क्या करते हैं, दो उत्तल लेंसों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जिसमें एक लेंस दूसरे लेंस के प्रभाव को बढ़ा देता है। पहले एक मैग्नीफाई करेगा वस्तु को, इमेज को, और फिर दूसरा उस जो इमेज बन गया उसको और बड़ा कर देगा, ठीक है। इसलिए इसे हम संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कहते हैं, ठीक है। इसमें दो उत्तल लेंस होता है, ठीक है, और दोनों अलग अलग नलियों में लगा रहता है, और दोनों नली एक ही अक्ष पे एक दूसरा ऐसा है, एक्सेस दोनों का सेम है, देखो यही एक्सेस दोनों का है, तो एक्सेस दोनों का सेम है, और ये इस पे फिसल सकता है, स्लाइड कर सकता है। जानते हो, देखो कैमरा तो आप इस्तेमाल किए हो ना, या फिर आप सूक्ष्मदर्शी भी हो सकता है क्लास में इस्तेमाल किए होगे। क्लास क्लास में अगर आपने टेंथ में देखा होगा तो उसमें देखा होगा कि वो घुमा घुमा के आगे पीछे करते हैं, स्लाइड कराते हैं, ठीक है। या फिर आप दूरबीन वगैरह इस्तेमाल करते होगे, या फिर आप कैमरा इस्तेमाल करते होगे महंगे, तो उसमें एक गोल गोल घुमाने वाला होता है, घुमा कर आगे पीछे तुम उसको मूव कराते हो, ठीक है। तो वो एक नली में दूसरा लेंस क्या होता है, खिसक रहा होता है, ऐसे ऐसे वो मूव कर रहा होता है। दो नलियां होती है और एक नली पे दूसरा नली नली क्या हो रहा था, मूव कर रहा होता है, ठीक है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि दो होते हैं, दो नलियां होती है और दोनों सम अक्षीय नलियां होंगी। सम अक्षीय होना ही है उसको, नहीं होगा तो टेढ़ा लंगड़ा प्रतिबिंब बनेगा, एक यहाँ रहेगा लेंस और एक यहाँ लगा रहेगा तो काम कैसे बनेगा, और सीधा सीधा फिसलना है तो भैया एक्सेस दोनों का क्या होने वाला है, सेम होने वाला है, तो को एक्सियल होते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और नॉलेज है आपके लिए, ये आपका नोट्स आप जानते हो डी ए वी वाला ऐप पे आपका है, ठीक है। तो वहाँ से आप नोट्स ले सकते हो, वहाँ से आप नोट्स नोट कर सकते हो सारी चीज़ें, और इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं जितना भी पढ़ा देता हूँ पूरा एन सी ई आर टी का एक एक पॉइंट, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है हर चीज़ पढ़ाया रहता है। तो इसके अलावा आपको कहीं से भी कोई बुक तुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इतना ही पढ़ लो तो बहुत है, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर लेना अपने नोट फेयर कॉपी में, और कहीं भी इसकी एक्स्ट्रा कहीं भी पढ़ने की इसकी ज़रूरत नहीं, इससे कम ही रहेगा हर जगह, इससे ज़्यादा चीज़ें आपको नॉलेज नहीं मिलेगा। क्या होता है इसमें बात, तो बस दो लेंस है, तो वस्तु को जो निकट वाला लेंस है, जिस वस्तु का हमें इमेज बनाना है, मैग्नीफाई इमेज बनाना है, उसके निकट जो लेंस रखेंगे उसको अभिदर्शक लेंस कहते हैं, ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं। और जो ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, देखो एक एक इन्फॉर्मेशन है और सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है अपने आप में। ऑब्जेक्टिव लेंस जो होता है उसका फोकस दूरी क्या होता है, कम होता है। कैसा होता है, फोकस दूरी कम होता है, और उत्तल लेंस ये होता है और पतली नली में लगा रहता है। अभिदर्शक लेंस के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिला आपको? सबसे पहले ये भाई अभिदर्शक लेंस होता है, उसका फोकस दूरी कितना होता है, कम होता है। तो कम किसके तुलना में? अरे तुम काले हो गोरे हो तो गोरा क्या, तो पूरी दुनिया में सबसे गोरा तुम ही हो, नहीं ना, ये किसी कंपेयर में होता है। तो कम फोकस दूरी मतलब नेत्रिका यानी आई लेंस जो दूसरा लेंस है उसकी तुलना में इसकी फोकस दूरी क्या होती है, कम होती है। और ये पतला लेंस में लगा होता है, ध्यान रखना है। और इसको अगर सिंपली तुमने माइक्रोस्कोप देखा है, Compound Microscope जो लैब वगैरह में रखा रहता है, बायोलॉजी बायोलॉजी वाले लैब में जो बड़ा कर करके वो आगे पीछे कर करके ऐसे ऐसे नली लगा रहता है, उसको आगे पीछे दिखाते रहते हैं आप लोगों को, अगर देखा होगा तो आपको ऐसे ही पता होगा, ठीक है, कि जो ऑब्जेक्ट के पास में रहेगा वो छोटा सा लेंस रहता है और आँख के पास रहता है वो बड़ा सा लेंस रहता है। बड़ा सा लेंस अगर है भाई, जो नज़दीक रहेगा ऑब्जेक्ट कितना रहता है माइक्रोस्कोप, छोटा सा ऑब्जेक्ट रहता है, तो इसके पास जो लेंस रहेगा वो छोटा सा रहेगा और आपका आँख उसकी तुलना में बड़ा होता है, तो आपके आँख के पास रहेगा जो बड़ा लेंस रहेगा, बड़ा लेंस यानी फोकस दूरी उसका बड़ा रहेगा। ठीक है, तो आँख के पास जो लेंस रहता है उसको हम आई लेंस कहते हैं या फिर नेत्रिका कहते हैं। उसका फोकल लेंथ क्या होता है, ज़्यादा होता है। और जो लेंस ऑब्जेक्ट के पास रहता है उस उस वो लेंस छोटा सा रहेगा ना, ऑब्जेक्ट ही छोटा सा है, छोटे चीज़ का ना इमेज सूक्ष्मदर्शी है, तो छोटे चीज़ को देखना है तो लेंस भी इसके पास क्या रखना पड़ेगा, छोटा सा लेंस रखना पड़ेगा। छोटा सा लेंस है तो उसका फोकस दूरी भी क्या रहेगा, छोटा रहेगा। ठीक है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि छोटा सा लेंस के छोटा ही रहता है, पर छोटा सा लेंस है तो छोटा ही हम हमारा अगर अगर बनाओगे तो छोटा ही आएगा वो। ठीक है, तो एक पर हमने देख लिया अभिदृश्यक लेंस, जिसको ऑब्जेक्टिव लेंस भी कहते हैं, जिसका फोकस दूरी कम होता है दूसरे तुलना के में, उत्तल लेंस होता है और पतली नली में यह सरक रहा होता है। ठीक है, दूसरा है जो आंख की ओर रहता है, जिसमें आप देखते हो उसको नेत्रिका कहते हैं। जो लेंस आपके आंख के पास होता है, दो लेंस है ना, एक लेंस आपके आंख के पास रहेगा, उस लेंस को हम क्या कहते हैं, आई पीस। ठीक है, आई लेंस या आई पीस नेत्रिका कहते हैं। साधारणतः इसमें उचित दूरी पर रखे दो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। यह चौड़ी नली में लगाया जाता है, ये पतली नली में लगा हुआ था अभिदृश्यक लेंस, और ये आई लेंस किसमें लगा हुआ था, चौड़ी नली में। क्लियर है? कोई समस्या है तो बता सकते हो। तो इतना तो तकलीफें कम हुआ, तकलीफें और बढ़ेगी यहाँ पे। आज ही मैंने इसको पढ़ाया है अपने क्लास के बच्चों को, और फिर ये सबके ओपन। पतली नली चौड़ी नली में खिसकाया जा सकता है, ये तो सिंपली जानते हो, आप लोग देखे भी हो, पतली नली को ही खिसकाया जाएगा चौड़ी नली में, और जो मोटा है उसी में ना पतला घुसेगा, इसमें कोई बड़ी सी चीज़ है नहीं, पर ये बताया गया है ताकि आपको काम बने। सबसे पहले हम इस पर फोकस करते हैं, जो इमेज बना हुआ है इस पर फोकस करते हैं। क्या है, किसी को दिखने में साफ नहीं आ रहा हो, आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा हो तो कमेंट में बता सकता है। चलिए, यह है आपका, यहाँ पे आपका है, यह है आपका रे डायग्राम, किसका, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का। इसमें दो लेंस है, एक लेंस ये है, दोनों को दोनों लेंस उत्तल लेंस है, एक ये लेंस है और एक ये लेंस है। ठीक है, ये सब सुना ऑब्जेक्टिव लेंस है और ये क्या है, आई लेंस है। ये एक आई लेंस है और ये आपका ऑब्जेक्टिव लेंस है। तुम शो नहीं कर रहे हो, जीरो लाइव बच्चे हैं, जबकि तुम तो लाइव हो, देख रहे हो फिर भी नहीं बता रहा है। चलिए कोई बात नहीं, यूट्यूब पागल हो गया है। तो इसमें दो लेंस होता है, एक होता है ऑब्जेक्टिव लेंस और दूसरा होता है आई लेंस, दोनों उत्तल लेंस होते हैं। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट होता है, देखो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है जिसका नाम ए बी रखा है, जिसका हाइट हमने एच बताया है। ठीक है, ये जो इसका फोकस है, देखो यहाँ पे जितने भी ऑब्जेक्टिव लेंस से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसको हमने ओ से नोट किया है। ठीक है, जो भी है इसको ओ से नोट किया, और जो आई लेंस है उससे संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसको ई से डिनोट किया है। दिख रहा है सबको ई।
तो ये ध्यान रखना है। फिर हम लोग धीरे धीरे एक एक चीज़ करके देखते हैं। तो एक लेंस ये है और एक लेंस ये है। सबसे पहले यहाँ पे हम शो शो करते हैं, यहाँ पे देखते हैं ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, तो ये ऑब्जेक्ट के पास का लेंस है, तो इसलिए हम इसको ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं, ठीक है, अभिदृश्य कहते हैं इसको। तो ये ऑब्जेक्ट है, ए बी नाम रखा है इसका हम लोगों ने। इसका इमेज हम बनाते हैं इस लेंस से, इस लेंस से इमेज बनाते हैं तो एक पैरेलल डालते हैं, पैरेलल फोकस होकर चला जाता है। इस फोकस का मैंने नाम नहीं दिया, इस फोकस को एफ ही लिखा है मैंने। एफ इसलिए लिखा है क्योंकि भैया ये कॉमन फोकस है, ये इस लेंस का भी फोकस है और इस लेंस का भी फोकस यहीं पे है, इसलिए मैंने इसको एफ ओ या, या एफ ई नहीं लिखा है, उसको एफ ई लिख दिया है क्योंकि वो कॉमन फोकस है, वहाँ पे ओ भी है और ई का भी फोकस वहीं पे है, ठीक है। दूसरा एक रे है ये वाला जो सीधा सीधा चला गया है, ये जहाँ कटता है वहाँ पे इमेज बनेगा किसका, इस पॉइंट का बी का, तो उसको मैंने बी वन कहा है और ये ए वन है, ए वन बी वन एक इमेज यहाँ पे बन गया जिसको हाइट को मैंने एच डैश कहा है। सबको क्लियर दिख रहा है? जूम कर दें, अब क्लियर दिख रहा होगा। हमने क्या क्या किया भाई, तो ये लेंस है ऑब्जेक्टिव लेंस, इससे इस ऑब्जेक्ट का इमेज ए बी जो ऑब्जेक्ट है उसका इमेज ये बना है ए वन बी वन, ठीक है। हाइट हो गया इसका एच डैश, यहाँ पे हाइट इसका है एच, ठीक है, यह है आपका। अब ये जो इमेज बन गया है, ये इमेज तुम थोड़ा ना देख पाओगे, तुम्हारे आँख के सामने ये वाला है लेंस, तो तुमसे जो रे जाएगा वो इससे फिल्टर होके जाएगा। तो भैया यहाँ से एक रे जा रहा था, सीधा सीधा जा रहा था, रे तो ढेर सारे जाएंगे पर हमने दो रे लिया है, ये सीधा रह गया है वो हो फोकस से होकर चला गया। किसका फोकस, इसी लेंस का फोकस होगा ना, इस लेंस का फोकस जिसको हमने एफ ई से डिनोट किया है। एक जो इसका ओ से गया है वो सीधा सीधा निकल गया है और यहाँ आप आंख लगा के अपना देख रहे हो, ठीक है। अब इसको तुम बाहर आगे बढ़ाते हो बढ़ाते हो तो ये कहीं पे कटता है और ये जहाँ पे कटेगा वहाँ पे फिर से इसका एक इमेज बनेगा जिसको हमने कहा है B two, B two A two, ये एक इमेज बना है, ठीक है। ये ऑब्वियस सी बात है लेंस के पीछे बना है तो ये एक ऐसा इमेज है, वर्चुअल इमेज है, बढ़ाया है ना हमने देखो, तो एक वर्चुअल इमेज है, आभासी प्रतिबिंब है, ठीक है। ये हमने आभासी प्रतिबिंब बनाया है, ठीक है। अब इसमें आप आगे हम लोग कुछ और चीज़ें देखते हैं, इसमें सबका नामकरण करते हैं। ये सबसे पहला ऑब्जेक्ट है और ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो ऑब्जेक्ट है ये इससे दूरी, इससे दूरी को हमने, इससे दूरी को हमने कहा है ऑब्जेक्ट का distance U O, O for objective lens, ठीक है। ये एफ ओ तो है ही, ये जबरदस्ती का हमने बीटा दे दिया है, कोई इसका यहाँ पे जरूरत नहीं है फिलहाल, बुक में भी जबरदस्ती का दे रखा है बिना डेरिवेशन का, ठीक है, कोई बात नहीं। उसके बाद ये भाई क्या, ये वस्तु की दूरी है और यहाँ पे प्रतिबिंब कहाँ बना है, यहाँ पे बना है, तो यहाँ से यहाँ की दूरी क्या होगा, प्रतिबिंब की दूरी, इसको हमने वी ओ से डिनोट किया है, ठीक है। अब ये प्रतिबिंब जो है इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा, वस्तु का काम करेगा, तो इसके लिए वस्तु का काम करेगा, तो इसको हमने दूरी को क्या कर दिया, वस्तु दूरी लिखा यू ई।
ठीक है, ये क्या है, वस्तु दूरी यू ई, ठीक है। वो अलग बात है कि जो वस्तु जो ब, ये ये बनता है उसको हम इस तरह से अरेंज करते हैं कि वो कहाँ पे बने, एफ पे बने, इसके फोकस पे बने, एफ ई, एफ ई, यहाँ पे ई मिसिंग है, एफ ई पे बने, इसके फोकस पे बने। मैंने बताया था कि सारा ये कॉमन फोकस यहीं पे सारा बनता है, ठीक है। पर यहाँ पर डायग्राम बना पाना उसका इजी नहीं था, तो यहाँ पे बन गया, वहाँ पे बना दिया मैंने, पर उसको मैंने सिर्फ कह दिया है कि कहाँ पे बन रहा है भाई, तो इसके फोकस पे बन रहा है, ठीक है। फोकस पे अगर अगर बाद में हम लोग एफ ई पुट कर लेंगे, अभी हम नहीं ले रहे हैं इसको, रीजन है कि अगर तुम फोकस पे कहोगे तो फिर कहोगे सर इमेज तो अनंत पे बनना चाहिए, तो इमेज तो अनंत पे बनता ही है। मैंने पहले ही बता रखा है कि जितने भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो सारे में प्रतिबिंब कहाँ पे बनाते हैं हम लोग, इनफाइनाइट पे बनाते हैं। पर यहाँ पे हम लोग डेरिवेशन के लिए फिलहाल तो हम लोग बाद में अपना पुट कर लेंगे वैल्यू, पर फिलहाल हम यहाँ पे बना रहे हैं इमेज यहीं पे, ठीक है। तो इसका इमेज कहीं पे यहाँ पे बना है, ये हमने माना कि फोकस ये है, फोकस के अंदर रखा हुआ है, तो फोकस के अंदर अगर वस्तु रखा होता तो उसका आभासी प्रतिबिंब बनता है, तो आभासी प्रतिबिंब हमने ये वाला बना दिया है। तो इसका प्रतिबिंब का दूरी यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, वी ई, आई लेंस का प्रतिबिंब है ना, तो आई लेंस से उसका दूरी कितना होगा, वी ई, ठीक है। उसके अलावा हम लोगों ने और भी कुछ किया है, ये वाला दूरी हमने लिखा है, ये हम लोग बाद में देखेंगे, इसको हमने एल से डिनोट किया है। एक मिनट, डिस्टर्बेंस हो रहा है, एक मिनट, चलिए welcome back. तो ये है आपका, हम लोगों ने क्या क्या देख लिया, तो हम लोगों ने देख लिया ये डिस्टेंस देख लिया कि ये भाई इमेज बना है, ये ऑब्जेक्ट काम करेगा इस लेंस के लिए के लिए क्या है, ये इमेज है, तो यहाँ से हमने इमेज का दूरी ये लिख लिया, पर इस इस लेंस के लिए क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट का दूरी हो गया, ठीक है। और इसका इमेज इसका इमेज इस लेंस के लिए कहाँ बना है, यहाँ पे बना है, तो ये आपका इमेज का डिस्टेंस हो गया, ठीक है। और यहाँ से यहाँ यही आपका पूरा नली जो रहता है वो यहाँ से यहाँ तक रहता है, इसके फोकस से लेकर इसके फोकस तक, ये इसका फोकस यहाँ है ना और इसका फोकस यहाँ है, तो इन दोनों के बीच का जो दूरी होता है इसी को हम लोग एल कहते हैं। एल फॉर एल होता है ट्यूब का लेंथ, जो ट्यूब पूरा जिसमें अंदर ये पूरा का पूरा रखा हुआ है, ये पूरा का पूरा जो रखा हुआ है यही है आपका ट्यूब। इस ट्यूब का लेंथ को हम एल से डिनोट करते हैं, जो कि यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। इतना सारा चीज़ हम लोगों ने जान लिया। अब इसका थोड़ा, अब देखिए सबसे पहले हम लोग आते हैं इस लेंस का। देखिए आवर्धन दोनों लेंस से हो रहा है, तो जानते हैं कि दोनों लेंस से आवर्धन होता है, तो जो हम लोग ढेर सारे लेंस से मैंने बताया था आवर्धन वाला फॉर्मूला कि एम जो होता है ढेर सारे लेंस होता है तो सारे आवर्धन मल्टीप्लाई हो जाते हैं, M one M two M three, मैंने ऐसा बताया था आपको, याद करो। देखो मैं दिखा भी देता हूँ, याद नहीं आ रहा हो तो दिखा देता हूँ मैं। देखो ये देखिए संयोजन का कुल आवर्धन पढ़ाया था मैंने, m equal to M one into M two into M three. अगर एक से ज़्यादा लेंस लगा हुआ है और सबसे आवर्धन हो रहा है तो जो संयोजन आएगा उसके से जो मेन आवर्धन आएगा वो सारे आवर्धन का मल्टीप्लाई के बराबर होगा। M equal to M one into M two into M three होगा, ठीक है। तो इसी फॉर्मूले का हम इस्तेमाल यहाँ भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपका दो लेंस है तो दोनों का हम सेपरेट सेपरेट आवर्धन निकालेंगे और दोनों को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले किसका आवर्धन निकालेंगे, इसका आवर्धन निकालेंगे इस लेंस से, ठीक है। तो ये सिंपल से एक कौन सा लेंस है भाई, तो सिंपल सा ये उत्तल लेंस है। उत्तल लेंस का आवर्धन का फॉर्मूला क्या होता है भाई, तो एच डैश बाई एच, इसका एच है हाइट और इसका एच है, ठीक है। तो एच डैश बाई एच और ये होगा we by you होता है, ये इक्वल होता है। तो वी किसका, भी ऑब्जेक्टिव लेंस का, तो V O by U O हमने लिख लिया है, ऑब्जेक्टिव लेंस का दोनों है, ठीक है। तो इसका आवर्धन लिखा के आ गया, कोई तकलीफ? जो कितना सारा सिंपल सा चीज़ है, एक्चुअली सिंपल बनाया जाता है चीज़ों को। अब पढ़ोगे एन सी ई आर टी से तो उसने पहले ही कॉम्प्लिकेटेड ढंग से कर रखा है, तो किसी को समझ नहीं आता तो पढ़ाते भी नहीं है टीचर। तो ढंग से आप दो चार वो किताब पढ़ोगे तब तो पढ़ा पाओगे। अब सोचोगे जितना हमने पढ़ लिया, जितना हमने टीचर ने पढ़ा दिया उससे ही हम पढ़ा दें कुछ भी पढ़ पढ़ के, तो वो काम नहीं चलेगा। ढेर सारे किताबें पढ़नी पड़ती है पढ़ाने के लिए। उसी प्रकार से यदि हम चलें एम ई के पास आई लेंस का, तो आई लेंस से आपका फॉर्मूला ये बन के आएगा, आई लेंस से मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला कहाँ से आया है भाई, तो अभी अभी मैंने ड्राइव किया था ये फॉर्मूला, अभी अभी मैंने यहाँ पे फॉर्मूला ड्राइव किया था मैग्निफिकेशन वाला, देखो ये we by you के होता है और ये one minus V by F के भी बराबर होता है। तो यहाँ से हम यहाँ से हमने अभी अभी मैंने ड्राइव किया है, ठीक है। तो ड्राइव किया तो ये formula m equal to one minus V by U भी होता है। तो यहाँ पे मैं जब दूसरे लेंस के लिए लिख रहा हूँ तो इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ वो आगे हम लोग को पता लगेगा। तो हम लोग ई का निकाल रहे हैं, आई लेंस से आवर्धन निकाल रहे हैं, तो ये हम निकाल रहे हैं। तो आपका फॉर्मूला क्या था भाई, तो एम इक्वल टू था V by U equal to one minus V by F. अब कहोगे सर माइनस को आपने प्लस कर दिया, क्योंकि यहाँ पे हमें पहले से पता है कि जो इमेज बनने वाला है, है पहले से पता है कि जो इमेज बनने वाला है वो सदैव के सदैव इसी डायरेक्शन में बनेगा, बनेगा ना। हम जानते हैं कि ये कॉमन फोकस है, इसके अंदर ही बनने वाला है, इससे जो इमेज बनेगा इसके अंदर बनेगा, ठीक है। और ये इमेज अगर यहाँ बनेगा, एफ के अंदर बनेगा, तो उसका वर्चुअल इमेज इस इधर ही बनने वाला। तो यहाँ इसके लिए v का वैल्यू जो होगा सदैव के सदैव निगेटिव होगा। तो मैं यहाँ पे v का वैल्यू कितना पुट कर दे रहा हूँ, minus V E. M equal to क्या होता है, m होता है होता है v by you. कोई इन दोनों चीज़ों में किसी को तकलीफ अगर है तो बता दे पहले कि तकलीफ आ गया, कैसे ये फॉर्मूला आ गया। दोनों फार्मूला मैग्निफिकेशन का हम लोग पढ़ चुके हैं, हमने इस्तेमाल करके मैग्निफिकेशन को लिख लिया है। क्यों लिखा है आखिर दोनों जगह अलग अलग फॉर्मूला हमने क्यों लगाया है, ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। एक एक चीज़ का मैं रीजन बताता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं कि किताब में लिखा हुआ ऐसा तो ऐसा है, ऐसे हमने ड्राइव कैसे कर दिया, क्यों की क्या है भाई, हम टोटल आवर्धन निकालें तो अभी मैंने बताया था कि भैया दोनों लेंस से जो आवर्धन आया है उसको आप मल्टीप्लाई कर दो, तो M O into M E मैंने कर दिया, एम ओ निकाल चुके हैं, एम ई निकाल, दोनों को हमने सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया, तो आपको टोटल आवर्धन संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है उसका निकल के आ गया, Compound Microscope का आवर्धन निकल के आ गया है। यहाँ तक किसी को समस्या है तो बताएं, कोई समस्या किसी को? देखो अब यहाँ पे क्या तकलीफ है, यहाँ पे उसने ढेर सारे फॉर्मूले में कन्वर्ट करता चला गया है एन सी ई आर टी, पर उसने लिखा ही नहीं है कि, कि किसी चीज़ को क्यों बदल रहा है, कहाँ से आ गया, कैसे आ गया, ये सब चीज़ें उसने नहीं बताया है, ठीक है। तो उसने ढेर चीज़ को मैंने क्लियर कट लिखा है कि आखिर दूसरा फॉर्मूला क्यों बना, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक आप बन गया है, ठीक है। एक्चुअली हम फॉर्मूला को कन्वर्ट क्यों कर रहे हैं कि मैंने पहले ही बताया था कि मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले में कोई भी टर्म नहीं रहेगा, क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट है ना, इंस्ट्रूमेंट का मैग्निफिकेशन आप मार्केट से खरीद कह देगा भैया आप वस्तु का जहाँ रखोगे उस अनुसार प्रतिबिंब बनेगा, तो मैग्निफिकेशन आएगा तो तुम अलबला जाओगे यार ये क्या बता रहा है, मुझे बताओ ना कि सौ गुना बनाता है, दो सौ गुना बनाता है, आधा बनाता है, कैसा बनाता है प्रतिबिंब, ये बताओगे ना तब ना हम खरीदेंगे। तो इसके लिए हमारा जो फॉर्मूला है यहाँ पे देखो भी है, यू है, भी है, एफ है, ये हमको हटाना है हर चीज़ों को। देखो क्वेश्चन इस फॉर्मूले पे भी आता है, ऐसा नहीं है, ये भी फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इस पर भी क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन बनाने किसे बन सकता है, पर रियल लाइफ में जो भी फॉर्मूला बनेगा उसमें सारे वेरिएबल टर्म्स को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो हटाने के लिए वो क्या क्या किया है उसने, सबसे पहले जो पॉइंट है, पहला फॉर्मूला बनाया उसमें क्या है, ये सब चीज़ें नहीं लिखा हुआ है आपका बुक में। तो वह यदि प्रतिबिंब ए टू बी टू जो फाइनल प्रतिबिंब बना है यदि वो डी पर बनता है तो ठीक है। अब डी पर क्यों बनेगा भाई, लॉजिक है। हाय कुशवाहा जी, बहुत आए। देखिए क्यों आखिर बन रहा है डी पे, तो जो ये प्रतिबिंब बन रहा है फाइनल प्रतिबिंब, अरे कोई भी चाहेगा लेंस, अब यहाँ पे आंख लगा के बैठे हो तो क्या तुम चाहते हो, नजदीक इमेज बने उतना अच्छी बात चाहते हो ना। तो ये जो final image A two B two, ये क्या चाहते हो कहाँ पे बने, तुम्हारे आंख के जो मिनिमम भाई बहुत नजदीक बने, बहुत नजदीक कितना नजदीक बनेगा, डी से नीचे आ ही नहीं सकता। अरे पच्चीस सेंटीमीटर से अंदर बन गया तो भैया आपको दिखेगा क्या, ही नहीं। तो कहाँ बनना चाहिए, पच्चीस सेंटीमीटर या फिर उससे दूर। तो हम चाहते हैं मैग्निफिकेशन निकालना, भाई मैक्सिमम जो आ जाए वो अच्छी बात है। तो हम कहाँ बनाएंगे, डी पर बनाएंगे। तो फाइनल जो इमेज बन रहा है ये वाला इमेज वो कितने में बनेगा, पच्चीस सेंटीमीटर, यानी कि ये वाला ई भी जो डिस्टेंस, आँख कहाँ लगाओगे, आँख इससे चिपका के हम लगाते हैं आई लेंस से, तो यहाँ से डिस्टेंस ये डी है, यही भी डी के बराबर हो गया कि नहीं हो गया, अरे भी डी के बराबर हो गया कि नहीं हो गया, दिख रहा है सबको। तो यहाँ से फॉर्मूला कन्वर्ट हो रहा है, यहाँ तक हमने सिंपली सिंपली सब चीज चला गया, पर यहाँ पे चीजें कन्वर्ट होता देखो यहाँ पे चीजें कन्वर्ट हो गया है। यहाँ पे मैंने क्या पुट कर दिया, अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू जो बन रहा है वो डी पे बन रहा है, यानी भी मैंने क्या लिख दिया है, v equal to D लिख दिया है। तो ये फॉर्मूला बन गया। ये भी एक फॉर्मूला है, ये भी बोर्ड एग्जाम में लिखा रहता है, ठीक है। इस साल ही, इस साल जो एग्जाम हुआ था उसमें भी आया था कि भाई संयुक्त सूक्ष्मदर्शी वाला फॉर्मूला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये आया था, ठीक है। आप चेक कर सकते हो, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये भी अपलोडेड है मेरे यूट्यूब चैनल पे, पूरा सॉल्यूशन जो इस साल एग्जाम हुआ था बिहार बोर्ड का, उसमें देखेगा क्लियर। आप क्वालिटी बढ़ाइए, वीडियो क्वालिटी बढ़ाइए। जब बहुत तेजी से मूव किया जाता है तो आपको धुंधला दिखेगा, थोड़ा देर होने दीजिए तब जाके आपको डेटा आप तक पहुंचता है, तब तक समय लगता है डेटा पहुंचने में, ठीक है। तो थोड़ा सा स्टेबलाइज होने दीजिए और वीडियो क्वालिटी बढ़ाइए, आप स्पष्ट दिखेगा, ठीक है। तो V E equal to हमने डी पुट कर दिया है, तो ये आपका इस फॉर्मूले में कन्वर्ट हो गया है। अब इसको थोड़ा सा और कन्वर्ट करते हैं। अब है यदि प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, आप जानते हो कि फाइनल प्रतिबिंब को हम अनंत पे बनाते हैं। अनंत पे क्यों बनाते हैं भाई? तो मैंने बताया था कि जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो इजीली हमको दिखता है। भैया डी पे रहेगा तो आवर्धन मैक्सिमम आएगा, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पर हम प्रतिबिंब को अनंत पे इसलिए बनाते हैं क्योंकि देखने में सहूलियत होता है, आराम से दिखता है, ठीक है। तो अनंत पे प्रतिबिंब बनाएंगे तो जानते हो कि वहाँ पे आवर्धन कैसा इस्तेमाल होता है भाई, तो आवर्धन वहाँ पे एंगुलर आवर्धन इस्तेमाल होता है, कोणीय आवर्धन इस्तेमाल होता है, एंगुलर मैग्निफिकेशन इस्तेमाल होता है। और एंगुलर मैग्निफिकेशन होता है वो जो लीनियर मैग्निफिकेशन से एक कम होता है। तो यहाँ इसी लेंस के लिए, मैं इसी लेंस के लिए इन्फाइनाइट पे बनेगा ना, ये लेंस तो अपना काम कर ही रहा है, ये लेंस तो जहाँ पे चाह रहा है वहाँ पे बना ही रहा है, ये लेंस तो आप नहीं दिया, पर ये अगर इसका फोकस पे बन गया ये इमेज, तो ये इसको इमेज जो फाइनल इमेज बनेगा वो कहाँ पे बनेगा, इन्फाइनाइट पे बन जाएगा, ठीक है, इन्फाइनाइट पे बन जाएगा। तो भैया आपको इन्फाइनाइट पर मैंने अभी भी पढ़ाया है आप लोग कि इन्फाइनाइट पे जो मैग्निफिकेशन होता है वहाँ पे हम एंगुलर मैग्निफिकेशन काम में लाते हैं, और वो मैग्निफिकेशन किसके बराबर होता है, डी बाई एफ के बराबर होता है, ठीक है। तो जब इन्फाइनाइट पे इमेज बनता है, देखो इन्फाइनाइट पे जब इमेज बनता है तो किसके बराबर होता है, जब प्रतिबिंब अनंत पे बनता है तो मैग्निफिकेशन डी बाई एफ के बराबर हो जाता है। इसको मैंने अभी अभी बताया, जो लेट से आए हैं वो देख लीजिए। देखिए लीनियर मैग्निफिकेशन तो one plus D by F है, पर एंगुलर मैग्निफिकेशन जो है वो डी बाई एफ है, एक से कम गया है। तो यहाँ पे भी अभी ये नेत्रिका के लिए, आई लेंस के लिए हम लोग उसको हटा देंगे, एक से कम कर देंगे, तो उससे आपको सेकंड फॉर्मूला बन के आएगा। देखो फॉर्मूला में कैसे कैसे कन्वर्ट हो रहा है, पर उसने बुक में डायरेक्टली एन सी ई आर टी ने इस फॉर्मूला से ये लिख रखा है, इससे ये लिख रखा है, कहीं से क्या लिख दिया पता नहीं लगा, ठीक है। तो यहाँ से एक हम कमा दें, इस फॉर्मूले से एक कमा के आपका ये फॉर्मूला बन के आ जाएगा। सारे फॉर्मूले इस्तेमाल हुए हैं। अब खुद ही सोचो कि कौन सा फॉर्मूला कब लगाना है, ठीक है। कभी एक बार लगाओगे तो अलग आंसर आएगा, ये वाला लगाओगे तो अलग आंसर आएगा, आपको पता ही नहीं रहेगा क्वेश्चन पढ़ के कि, कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो अगर आपने डेरिवेशन देखा तो यहाँ पे एकदम क्लियर कट लिखा हुआ है कि कब बनेगा, तो अंतिम प्रतिबिंब यदि डी पे बनता है तो ये वाला फॉर्मूला लगाइए, अंतिम प्रतिबिंब यदि अनंत पे बनता है तो ये वाला फॉर्मूला लगाइए। और ये क्वेश्चन में क्लियरली लिखा हुआ होगा। अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो भैया प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पे बनेगा। जानते हो कोई इंस्ट्रूमेंट रहता है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, मैं बता ही चुका हूँ कि अनंत पर प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। कुछ और क्लियर कट में जाते हैं, इसको और भी क्लियर करते हैं, क्योंकि इसमें भी देखो, इसमें ये you not we not ऐसा ऐसा टर्म आ रहा है, ठीक है। इसको हम और भी चीज़ों को हटाना चाहते हैं, ठीक है, और भी चीज़ों को हटाना चाहते हैं। तो क्या किया कि यदि हम you not को जहाँ पे हम भी पुट कर दें एवं प्रतिबिंब अनंत अनंत बनता है तो, तो फाइनल प्रतिबिंब तो यहीं पे होगा, यही हाल होगा। पर यदि हम you not के यहाँ पे एफ पुट कर दें, you not के यहाँ पे एफ पुट करने का you not यही है ना, यानी कि ये जो वस्तु है वो वस्तु को हम कहाँ रखते हैं, फोकस पे रखते हैं। और ये रखते भी हैं, सही बात है, जो आप देखते हो तो उसको फोकस पे ही रख के हम देखते हैं। तो भैया अगर ऐसा रख के देखोगे तो आपका एक और अननोन हट गया है, ठीक है, और अननोन हट गया है। आप you not के यहाँ पे क्या रख दो, एफ not रख दो, एफ ओ रख दो, रख दिए तो ये फॉर्मूला फाइनल बन के आया है और यही फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। अब इसको और कन्वर्ट करेंगे हम लोग, टेंशन ना लो, इसको और कन्वर्ट करेंगे, ये फॉर्मूला बन के आया है। तीन फॉर्मूले बन गए हैं आपके एक ही जगह पे, समझ रहे हो क्यों क्यों कष्ट होता है लोगों को यहाँ पे, ठीक है। और किससे कौन फॉर्मूला क्यों बन रहा है, कैसे आ गया, यही सब लोगों को पता नहीं लगता है। बस वो लोग क्या करते हैं, जब तुम कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ देते हो तो वो सॉल्यूशन उसका देख के आते हैं, उसमें जो फॉर्मूला लगा होता है वो फॉर्मूला आपको बता देते हैं कि इसका ये फॉर्मूला होता है और इस पर वैल्यू दे दे के वो क्वेश्चन कर देते हैं, बस हो गया। क्यों फॉर्मूला लग रहा है और आप क्या करते हो, फिर आपको लगता है यार कभी ये फॉर्मूला लग जा रहा है, कभी ये लग जा रहा है, कभी ये लग जा रहा है, आप पता ही नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो उसको और मैं सिंप्लीफाई करता हूँ, इसमें ये ये फॉर्मूला और कन्वर्ट होगा, ये कन्वर्ट होता है, देखो नीचे यहाँ पे, इसको मैं थोड़ा सा नीचे करता हूँ, क्या लिखा हुआ है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए वी ओ का जो मान होता है वो एल के बराबर होता है। एल क्या है भाई, वो है ट्यूब की लंबाई, यानी कि हमारे हम जो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का, उसमें हमने इस प्रकार से उसका कंस्ट्रक्शन किया है कि जो देखो आखिर इसको हम बदल क्यों रहे हैं, बदलने का है कि इसमें देखो सारा कांस्टेंट टर्म है, ये भी है जो ऑब्जेक्टिव लेंस का फोकल लेंथ है, ये है जो आई लेंस का फोकल लेंथ है, और डी का वैल्यू भी फिक्स होता है पच्चीस सेंटीमीटर। पर ये आपको गड़बड़ कर रहा है तो इसको हटाना पड़ेगा, क्योंकि अगर इसको नहीं हटाएंगे तो भैया इमेज का डिस्टेंस बदलता रहेगा और इमेज का डिस्टेंस बदलता रहेगा, मैग्निफिकेशन भी बार बार बदलता रहेगा, इसको हमको फिक्स करना है। तो हम इस प्रकार से बनाते हैं ता, ताकि ये वैल्यू फिक्स रहता है, का वैल्यू फिक्स रहता है, और वो किसके बराबर होता है, ट्यूब की लंबाई के बराबर, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, वीओ क्या है भाई, ये आपका वीओ है। ये हम इस प्रकार से बनाते हैं कि यही ट्यूब की लंबाई के बराबर रह जाए, ठीक है। ये जो आपके ट्यूब की लंबाई के बराबर रहेगा, आपका ट्यूब यहाँ से यहाँ, ठीक है, तो ये सदैव फिक्स रहेगा, आपको सदैव इमेज वहां पे बनेगा भाई। ट्यूब जहाँ पे खत्म हो रहा है वहीं पे आपका बनेगा। तो ट्यूब के लंबाई को बराबर आता है, तो ट्यूब के लंबाई को वो क्वेश्चन में दे रख के रखेगा एल के बराबर, तो वहां पे आपका फाइनल फॉर्मूला ये बन के आया है L by F naught into D by F E. ये फॉर्मूला मैक्सिमम टाइम पे इस्तेमाल आता है। जहां पे देखो बाकी सब फॉर्मूला जितना भी था उसमें एल था क्या? नहीं था। एक ही मैंने फॉर्मूला बताया जिसमें एल है। तो आपको जहां भी क्वेश्चन में दे रखेगा कि एल दिया हुआ है, आपको ट्यूब की लंबाई दे रखेगा, तो आप सीधे सीधे कौन सा फॉर्मूला लगाओगे? ये वाला फॉर्मूला लगाओगे। पर ये फॉर्मूला आते आते कितना मेहनत करना पड़ा हमें, करना पड़ा ना बस, और करना कुछ नहीं पड़ा, बस वैल्यू पुट करते गए, हर चीज को रिप्लेस करते गए हैं, और रिप्लेस करते करते इसको इस ढंग से कन्वर्ट कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में सारा चीज कांस्टेंट टर्म है, कोई भी बदल नहीं सकता है। ट्यूब की लंबाई एक बार कंस्ट्रक्शन हो गया तो वो ट्यूब की लंबाई फिक्स हो गया। जो आपने लेंस लगा दिया ऑब्जेक्टिव लेंस, वो लेंस लगा दिया, उसका फोकल लेंथ फिक्स हो गया, ये भी फिक्स हो गया। डी का वैल्यू तो पच्चीस सेंटीमीटर फिक्स होता ही होता है। तो आप बस क्वेश्चन में आपको सब कुछ दे रखेगा, ट्यूब की लंबाई दे रखेगा, ऑब्जेक्टिव लेंस जो अभिदृश्यक लेंस है उसका आपको दे रखेगा फोकल लेंथ, और ये आपको नेत्रिका जो है उसका भी फोकल लेंथ दे रखेगा, और डी का वैल्यू नहीं देखे देगा तो डी का वैल्यू आपको पहले से पता है पच्चीस सेंटीमीटर। सेंटीमीटर ध्यान रखना, सेंटीमीटर ले रहे हो तो हर किसी को सेंटीमीटर में ही लेना, ठीक है, वरना मीटर में बदल लेना इसको, ठीक है। जैसे जैसे दिया रहेगा जिस प्रकार से उस अनुसार आप कर लोगे, ठीक है। कुछ और चीज़ें यहाँ पर दे रखा है उसको भी हम लोग देख ही लेते हैं। कुछ नोट मैंने लिख दिया है, उसको नोट को हम लोग पढ़ लेते हैं। क्या है भाई, देखो आधुनिक सूक्ष्मदर्शी जो होता है, मॉडर्न माइक्रोस्कोप जो होता है, उसमें दृश्यक तथा नेत्रिका, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपको एन सी ई आर टी में दिया हुआ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है। अभिदृश्यक तथा नेत्रिका जो है वो बहु अवयवी लेंसों द्वारा बनाया जाता है। यही पूछा जा सकता है क्यों बनाया जाता है, ठीक है। दो नंबर में पूछा जा सकता है कि अभिदृश्यक लेंस और नेत्रिका जो है, जो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का बनता है, वो बहु अवयवी लेंसों से क्यों बनाया जाता है। तो वो इसलिए बनाया जाता है ताकि ताकि लेंसों का प्रकाशीय विपथन, जो प्रकाशीय विपथन लेंस से होता है उसको हम कम कर सकें और प्रतिबिंब की गुणवत्ता का सुधार कर सकें, ठीक है, और हम क्वालिटी इमेज का बढ़ा सकें। आखिर होता क्या है, लेंस भी एक प्रिज्म के जैसा होता है। इसमें देखो तो ढेर सारे प्रिज्म का ही कटा कटा रूप है, आप जानते हो, कहीं पढ़े भी होगे तुमने, ठीक है। तो ये भी एक प्रिज्म है। तो प्रिज्म क्या करता है, प्रिज्म लाइट वाइट को उसके कंपोनेंट कलर में तोड़ देता है, ठीक है, तो अलग कर देता है, जितने भी उसके उसके अवयवी रंग है उसको तोड़ के अलग अलग कर लेता है। तो ये भी क्या करेगा भाई, तो लेंस भी थोड़ा ना थोड़ा उसको तोड़ेगा जरूर, ठीक है। वो अलग बात होता है कि हम लोग जो पढ़ते हैं वो थिन लेंस पढ़ते हैं, पतला लेंस पढ़ते हैं, पतला तोड़ेगा, ठीक है, पतला लेंस। पर रियल लाइफ में पतला लेंस एग्जिस्ट नहीं करता है, पतला बनाओगे, ठीक है, तो वो एग्जिस्ट नहीं करता पतला लेंस। पढ़ने को तो हम लोग पढ़ लेते हैं, तो विपथन हम नहीं करते हैं, पर रियल लाइफ में ऐसा नहीं होगा। तो इस इस वो कुछ ना कुछ, अब कलर को मान लीजिए कि इतना छोटा चीज़ है, इसका इमेज बनाना है, अब ढेर सारा कलर टूट टूट के ऐसा ऐसा कलरफुल बना लेगा तो आपको पता कैसे लगेगा, ठीक है, ये कहाँ पे इमेज है कैसा है। तो कलर नहीं टूटे, यही है आपका प्रकाशीय विपथन। इसको रोकना है, इसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, बहु अवयवी लेंसों का इस्तेमाल करते हैं। अभी बहु अवयवी लेंस क्या होता है इतना मत जानो, ये बस ऑब्जेक्टिव में आएगा, बस टिक मार देना, इतना ही क्या काम है, क्या और जानोगे। और जिसको बहुत ज़्यादा जानने की इच्छा है वो गूगल कर ले, आंसर डिटेल आ जाएगा बहु अवयवी लेंस क्या होता है, मल्टीफंक्शनल लेंस का, ठीक है। एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन छोटा सा आपके बुक में ही है। ओ दे रखा है वन सेंटीमीटर अवदिश्चक लेंस के लिए, और एफ ई दे रखा है नेत्रिका के लिए, दो ट्यूब की लंबाई दे रखा है बीस सेंटीमीटर, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का आवर्धन निकालना है, एम निकालना है, एम ओ एम ई होता है, एम ओ होता है एल बाई एफ ओ और एम ई होता है डी बाई एफ ई। सबका वैल्यू रखिए, एल का वैल्यू आपको दे रखा है बीस सेंटीमीटर, एफ ओ दे रखा है एक सेंटीमीटर, ठीक है, डी पच्चीस सेंटीमीटर आप जानते ही हो, एफ ई जान दे रखा है उसने, एफ ई दो सेंटीमीटर दे रखा है, इसको अधिक करो। अरे ये सेंटीमीटर में नहीं आएगा, कौन लिख दिया सेंटीमीटर? मैग्निफिकेशन का कोई यूनिट होता है क्या? दो सौ पचास गुना बढ़ा दे रहा है ये, अरे दो सौ पचास गुना बढ़ा दे रहा है, सोच लो अगर एक सेंटीमीटर का रखोगे तो दो सौ पचास सेंटीमीटर लंबा प्रतिबिंब बनेगा, तो काफी बड़ा कर दे रहा है ये, छोटा सा चीज और बड़ा धमाका। तो इस प्रकार से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका खत्म हो गया। अब इसके बाद थ्योरेटिकल चीजें हैं जिसको आप किताब से पढ़ के समझ सकते हो। खगोलीय दूरबीन है जिसको भी आप पढ़ के समझ सकते हो, यही सबसे हैवी चीज था, ठीक है। Compound Microscope जिसमें काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है बच्चों को, कहीं ना पढ़ाते हैं टीचर ना कुछ करते हैं, बाकी तो आसान आसान चीज़ें हैं उसको भी छोड़ देते हैं, तो भगवान ही मालिक है उनका, ठीक है। तो आगे हम लोग पढ़ते हैं, सबको दिख रहा है, समझ में आ रहा है, सुनाई दे रहा है। जो नए लोग भैया वो थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि मैं नेक्स्ट जब लाइव वीडियो बनाऊँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग को खगोलीय दूरबीन पढ़ना है, Astronomical Telescope. एस्ट्रोनॉमिकल जो धरती के बाहर की चीजें हैं, चारा है, उसको देखना है हमें, तो कौन से दूरबीन से देखेंगे? एस्ट्रोनॉमी स्कोप से देखेंगे, ठीक है। जो धरती के बाहर है, चांद तारा सूरज जो भी है, उसको हम देखने के लिए खगोलीय दूरबीन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसको कौन बनाया था जब बताओ कमेंट में, खगोलीय दूरबीन का आविष्कार किसने किया था?
अरे खगोलीय दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? रेगुलर क्लास किया करो मेरा। ये किसने किया था? गैलीलियो ने क्या किया था? पूरा कहानी मैंने एक दिन सुनाया था। बेचारा कॉपरनिकस मर गया बेचारा, वो बोलता रहा कि भैया पूरी दुनिया मानती थी, पूरा कुरान बाइबल सब लिखे हुए हैं, पूरी दुनिया का सेंटर। ने सबसे पहले कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, धरती सेंटर नहीं है दुनिया का, दुनिया का सेंटर क्या है भाई? तो सन है, सन के चारों ओर पूरी ग्रह घूमता है, धरती घूमती है। लोगों ने उसका अधर्मी समझ लिया, अधर्मी समझ लिया तो उसको मार डाला, ठीक है, उसको अधर्मी समझ लिया तो उसको मार ही डाला। तो उसका शिष्य था गैलीलियो। गैलीलियो से कोपरनिकस ने कहा कि भाई तो बेटा जो, जो तुम जो मेरी बातों को जो सही साबित करना, तो इसी को सही साबित करने के लिए उसने क्या बना था, बहुत अच्छा, गैलीलियो सोलह सौ दस ईस्वी में, बहुत अच्छा। तो उस वक्त क्या किया गैलीलियो, गैलीलियो ने दूरबीन बनाया और दूरबीन बना कर लोगों को दिखाया कि भैया बाहर क्या हो रहा है, ठीक है। गैलीलियो का भी लगभग पूरा जीवन जेल में ही बीता। जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ है दिया हुआ वो गैलीलियो का ही दिया हुआ है, ठीक है। न्यूटन ने सब कुछ चुराया है। चलिए इसमें स्टार्ट करते हैं। खगोलीय दूरदर्शी, दूरबीन जिसको कहते हो दूरदर्शी उसी को कहते हैं, Astronomical Telescope, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं? तो सौर मंडलीय पिंडों को एवं दूर की वस्तुओं को देखने में करते हैं। दूर में बहुत दूर दूर तक चीज़ें तो दूरबीन देख देख के लगाते हैं, जो सेना वगैरह लोग इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे भी आप इस्तेमाल करते हो दूरबीन का, ठीक है। खगोलीय दूरबीन तो इस्तेमाल करते हो, बड़का बड़का टेलीस्कोप होता है, फिल्म वगैरह में देखते होगा आपको, बड़का वैसा लंबा लंबा ऐसा रहता है, ठीक है, और लोग देख रहे होते हैं यहाँ से आँख लगा लगा के बहुत दूर दूर से, ठीक है। तो ये होता है आपका। नेक्स्ट क्या है भाई? नेक्स्ट है आपका खगोलीय दूरदर्शी में एक अवदृश्यक लेंस होता है, एक नेत्रिका होता है। जैसे हम लोगों ने Simple Microscope देखा होता है वो वैसा ही होता है, ठीक है, सॉरी Compound Microscope देखा ना, उसी वैसा ही होता है। इसमें भी आपका एक अवदृश्यक लेंस होता है और एक नेत्रिका होता है, ठीक है। अवदृश्यक लेंस देखो यहाँ पे ध्यान देना, अवदृश्यक लेंस होता है उसका फोकस दूर यहाँ पे दीर्घ होता है, दीर्घ मतलब बढ़ ज़्यादा होता है, ठीक है। और ये एक बड़े क्षेत्र में उत्तल लेंस का संयोग होता है। नेत्रिका भी भी क्या होता है, दो उत्तल लेंसों का संयोग होता है, परंतु इसका फोकस दूरी कम होता है और ये छोटे छिद्र में होता है। ये सब सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। अवदृश्य लेंस का फोकस दूरी ज़्यादा होगा, बड़े छिद्र में होगा, और ये भी उत्तल लेंस ही होता है। और नेत्रिका उत्तल लेंस होता है तो एक उत्तल लेंस नहीं होता है, मैंने बताया था बहु अवयवी होता है ये, ठीक है। यानी ढेर सारे उत्तल लेंस को जोड़ जोड़ के बनाया जाता है ताकि इससे जो कोणीय विपथन है या जो प्रकाशीय विपथन है वो कम से कम हो, ठीक है। तो ढेर सारे उत्तल लेंसों से जोड़ जोड़ के बनाया जाता है।
तो यहाँ पे देखो, अगर तुम ध्यान दो, मैंने वहाँ पे बताया था आपको जो Compound Microscope था उसमें बताया था कि वो कैसा होता है भाई। तो अगर माइक्रोस्कोप आप देखते हो तो यहाँ पे आपको छोटा सा ऑब्जेक्ट को देखना होता है, देखना होता है ना, तो छोटा सा ऑब्जेक्ट को देखना होता है, तो ऑब्जेक्ट के पास जो रहेगा उसका फोकल लेंथ क्या होगा, कम होगा, ठीक है। यानी ऑब्जेक्टिव लेंस का फोकल लेंथ क्या होगा, कम होगा, और आई लेंस होगा उसका फोकल लेंथ क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्यों आँख के पास है, आँख आपका बड़ा है, ऑब्जेक्ट आपका कम है, छोटा है तो आएगा। पर दूरदर्शी में आपको जस्ट उल्टा होता है, दूरदर्शी आप दूरबीन वगैरह देखते हो तो आपकी आँख पे छोटा सा लगा रहता है ऐसा, और बाहर जो रहता है वो बड़ा सा लगा रहता है। तो देखो मैंने एक ट्रिक भी बता दिया, क्योंकि आप प्रैक्टिकल लाइफ कितना याद करोगे, ठीक है। प्रैक्टिकल लाइफ में जाओ, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आता रहता है कि भैया अभिदृश्य लेंस का फोकस दूरी बड़ा होता है या फिर नेत्रिका का, तो डिपेंड करता है कौन सा है। अगर खगोलीय दूरबीन है तो दूरबीन में आप जानते हो कि दूरबीन वाला बाहर वाला चीज़ क्या होता है, बड़ा होता है, आँख वाला क्या होता है, छोटा होता है, कि बड़ा चीज़ को देखना है ना, दूर की चीज़ को देखना है तो बड़ा होता है, ढेर सारा लाइट आना चाहिए, इससे ढेर सारा लाइट आएगा तब ना स्पष्ट दिखेगा। ऐसी छोटा सा चीज़ है उससे भी कम लाइट आएगा तो दिखेगा क्या हो तुमको, ठीक है। तो ये बड़ा सा होना, जबकि माइक्रोस्कोप है उसमें छोटा सा ऑब्जेक्ट को देखना होता है, तो ऑब्जेक्ट के जो पास वाला ऑब्जेक्टिव लेंस है उसका फोकल लेंथ क्या होगा, कम होगा, क्योंकि नज़दीक है ना, छोटा सा है, और आँख आपका उसकी तुलना में जो ऑब्जेक्ट है उसकी तुलना में आपको बड़ा ज़्यादा सूक्ष्मदर्शी है ना, सूक्ष्म जीव को देखना है, बहुत छोटा होता है आँख की तुलना में, तो यहाँ पे बड़ा होगा। तो एक ट्रिक आपके लिए हो गया कि आप ये याद कर सको कि कहाँ पे किस किस में कौन सा किसका फोकल लेंथ ज़्यादा होता है और किसका कम होता है, ठीक है। चलिए, तो एक तो हो गया ये वाला चीज़, इसको आप लोग लिख भी लेना, नोट कर लेना और याद भी कर लेना, ठीक है। उसके बाद ये वाला किस्सा, अभिदृश्य लेंस चौड़े पीतल की नली पर तथा नेत्रिका को छोटे पीतल की नली पर लगाया जाता है, ठीक है। ये सब सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए, मैं फालतू चीज़ें नहीं लिखाता हूँ। केमिस्ट्री हम नहीं पढ़ाते हैं बच्चा, केमिस्ट्री फिर हमको पढ़ना पड़ जाएगा ना, मैं फिजिक्स पढ़ाते हैं, केमिस्ट्री नहीं पढ़ाते हैं। तो पढ़ाने का हम सब चीज़ पढ़ाने लगे पर बड़ा दिक्कत है, यहाँ बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स चलता है। हम पढ़ाएंगे तो ढेर सारा हमको शत्रु आ जाएगा, केमिस्ट्री वाले टीचर हमारे शत्रु बन जाएंगे, सारा सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, ठीक है। तो उस केमिस्ट्री अभी नहीं पढ़ाएंगे, फिजिक्स ही कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। चलिए, यहाँ दो लेंस यहाँ भी होता है, एक ऑब्जेक्टिव लेंस होता है और एक आई हम डाल देंगे ताकि यहाँ पे थोड़ा सा बच्चों को सहूलियत हो जाए। चलिए देखते हैं, थोड़ा सा इंटरनेट कभी कभी चला जाता है, कनेक्शन लॉस हो जाता है, ठीक है, तो उसमें आपको घबराना नहीं है, थोड़ा सा वेट कर लेना है एक मिनट के लिए, ठीक है। तो देखिए सबसे बड़ी चीज़ है इसमें क्या है कि इसमें जो वस्तु होता है वो अनंत पे होता है, तो अनंत पे जब वस्तु होगा तो यहाँ पे आवर्धन की तो बात ही नहीं होगा, यहाँ पे कोणीय आवर्धन की बात होगा, ठीक है। यहाँ पे लेंस, ये आई लेंस है जो आँख के पास होता है उसको आई लेंस कहते हैं, जो ऑब्जेक्ट के पास होता है उसको ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं। यहाँ पे भैया समानांतर किरणें आ रही है, कैसा आ रहा है, समानांतर किरणें आ रहा है, क्योंकि भैया बहुत दूर से आ रहा है ना, बहुत दूर से जो किरणें आती है वो समानांतर आती है, ठीक है। और ये देखिए, ये इसको ऑप्टिकल सेंटर पर जितना एंगल बना रहा है उसको हम अल्फा कह रहे हैं, ठीक है। अभी मैंने कोणीय आवर्धन पढ़ाया था, तुम नहीं थे नहीं थे तो भैया उसको फिर से आप जब वीडियो खत्म हो जाएगा, क्लास खत्म हो जाएगा, तो फिर से उसको रिपीट करके देख लेना और नोट्स तैयार कर लेना अपना, ठीक है। तो ये है आपका लेंस, यहाँ पे एंगल बनाया अल्फा, ठीक है। और ये सीधा निकलेगा कि ऑप्टिकल सेंटर पे है, तो ये अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा, ठीक है। यहाँ पे मिसिंग है, मैंने लिखना भूल गया, तो ये भी अल्फा होगा। जब आप बनाना तो इसको लिख लेना अल्फा। ये एक और आ रहा है, ठीक है, ये थोड़ा सा मुड़ेगा और जाके कटेगा। कहाँ पे कटेगा ये, तो फोकल प्लेन पे कटेगा। फोकल प्लेन किसी ने पता नहीं तुमको पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया, फोकल प्लेन पे पड़ेगा, कटेगा नहीं कटेगा ये। फोकस पे कौन करता है, जो प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल रे होता है वो जाके फोकस से होके जाता है, पर ये प्रिंसिपल एक्सेस एक्सेस के पैरेलल नहीं है, ये आपस में पैरेलल तो है, इसलिए जाके फोकल प्लेन पे कहीं कटेगा। फोकल प्लेन क्या होता है, तो फोकल प्लेन एक ऐसा प्लेन होता है जो प्रिंसिपल एक्सेस के लंबवत होता है। फोकल प्लेन जो होता है वो प्रिंसिपल एक्सेस के लंबवत होता है और फोकस से पास करता है, तो उसको हम फोकल प्लेन कहते हैं। ये वाला प्लेन फोकल प्लेन है जो फोकस से होकर जाता है, ठीक है, और प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल होता है। तो वहीं पे आपका ये कट गया और यहीं पे इमेज बन गया आपका, जो अनंत से आ रही वस्तु उसका इमेज बन गया ये वाला, ठीक है, जिसको हमने ए वन बी वन कहा है। अब फिर से एक लेंस पड़ा हुआ है, ये लेंस इसको फिर से बड़ा इमेज बनाएगा, ठीक है, तो ये इमेज बनाएगा। थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो जा रहा है इंटरनेट, ठीक है, तो ज़्यादा परेशान होना हो मत हो जाना, बीच बीच में कनेक्शन चला जा रहा है। तो ये बन जा रहा है आपका ए टू बी टू जो जा रहा है, तो ये वर्चुअल इमेज है, बड़ा इमेज है, ठीक है, लेंस के तरफ ही इमेज है, ठीक है, और ये जैसे ऑब्जेक्ट है उसी दिशा में ये बना है, यानी कि ये उल्टा है तो ये भी उल्टा है, ठीक है। अब हम लोग बनाना शुरू करते हैं। ये इमेज बना है तो ऑब्जेक्ट से इसका ऑब्जेक्टिव लेंस से इसका डिस्टेंस जो है इसको हमने कहा रखा है, ठीक है। यहाँ पे इमेज बना है ना, ये इस लेंस से इमेज बना था यहाँ पे, तो इसको हमने वी ओ का रखा है, ठीक है। अब ये इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है तो इसको हमने यू ई कहा रखा है। यू मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और कहाँ से, आई लेंस से, तो यू ई कह रखा है इसको हम लोगों ने, ठीक है। और इससे फिर से यहाँ पे इमेज बना है तो इसको इमेज बना है तो इसको वी ई का रखा है, आई लेंस से बना हुआ इमेज, ठीक है, आई लेंस से जो फाइनल इमेज बना है उसका दूरी, ठीक है। तो ये हम लोगों ने सारा का सारा चीज़ें बता दिया मैंने तुम्हें। अब इसका इस्तेमाल करके हम करते हैं, डेरिवेशन यहाँ पे आसान है, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने एंगुलर मैग्निफिकेशन निकाला है। मैग्निफिकेशन क्या होता है भाई, तो एंगुलर मैग्निफिकेशन में होता है कि भैया देखो, देख लो यहाँ पे, ये जो एंगल बना रहा है ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो एंगल बना रहा है ये अल्फा, और ये इमेज है, इमेज जो एंगल बना रहा है ये बीटा प्रिंसिपल एक्सिस पे, ठीक है। यही बीटा बाई अल्फा यानी tan beta by beta by alpha ही मानो, ठीक है, बीटा बाई अल्फा, इसी को हम एंगुलर मैग्निफिकेशन कहते हैं, ठीक है। यानी कि इमेज ने कितना एंगल बनाया और ऑब्जेक्ट ने कितना एंगल बनाया, दोनों का रेशियो ही एंगुलर मैग्निफिकेशन कराता है, एंगल कितना बनाया, ठीक है। अब ये बीटा को हम लोग बीटा और अल्फा जो एंगल होता है वो बहुत छोटा होता है, इसलिए हम इसी को बराबर किसके लिख देते हैं, tan beta by tan alpha के, ठीक है। क्योंकि बीटा और एंगल बहुत छोटा होता है तो जानते हो कि अगर कोई एंगल बहुत ही छोटा हो तो जानते हो साइन अल्फा को, साइन थीटा को हम थीटा और थीटा को tan theta के बराबर लिख सकते हैं। तीनों चीज़ें बराबर होता है अप्रॉक्सीमेटली। यहाँ पर थीटा जो होना चाहिए वो दस डिग्री से छोटा होना चाहिए, दस डिग्री से कम होना चाहिए, तब जाके ये फॉर्मूला सही होता है, ठीक है। चलिए अंदर चलते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है भाई, तो यहाँ पे हम लोगों ने एम को लिख लिया बीटा बाई अल्फा। बीटा का वैल्यू निकाल, अल्फा का वैल्यू निकालना है, तो बीटा और अल्फा का वैल्यू निकाल लेते हैं जरा। चलिए बीटा अल्फा का वैल्यू निकाल लेते हैं। हाँ, ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो ये बनता है वो मैंने पहले ही बताया था Compound Microscope में भी कि ये बनता है, ये कॉमन फोकस है। कॉमन फोकस मतलब इसका भी फोकस यहीं पे है और इसका भी फोकस यहीं पे है, ठीक है। यानी कि ये जो दूरी है ये एफ ओ के बराबर है और ये जो दूरी है ये एफ ई जो है वो किसके बराबर है, एफ ई के बराबर है, यू ई जो है एफ ई के बराबर है। ये कॉमन फोकस से बनता है, इसका भी फोकस यहाँ पे है और इसका भी फोकस यहाँ पे है, ठीक है। ये अब ये ट्राई ये सब में इसमें जाओ, ये दिख रहा है सबको, और ये ट्रायंगल है, ये अल्फा मैंने बताया रखा है, इधर अल्फा है तो इधर भी क्या होगा, अल्फा होगा। तो एक ट्रायंगल ये बन गया और एक ट्रायंगल ये बन गया, ठीक है। अभी हमने मैग्निफिकेशन लिखा ही था, मैग्निफिकेशन क्या था भाई, तो बीटा बाई अल्फा था, ठीक है। इसको हमने tan beta by tan alpha लिख लिया था, ठीक है। अब tan beta को अगर हम लिखे तो बीटा ये tan beta है, इसका हाइट मैं एच मान लेता हूँ, कुछ भी एच या एच डैश कुछ भी मान लो, ठीक है। तो एच बाई ये है एच और ये डिस्टेंस कितना है भाई, तो ये कितना है एफ ई के बराबर है, तो H by F E multiply by H by F E, और मल्टीप्लाई किससे करना है भाई, तो ये tan alpha नीचे है, ठीक है, तो tan alpha इसमें जाएगा, यहाँ भी एच बाई क्या होगा एफ not, पर ये नीचे मैं एफ एफ ओ को ऊपर कर देता हूँ और एच को नीचे कर देता हूँ, एच से एच कट गया, फॉर्मूला क्या आया आया है F O by F E. ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आ गया है आपको Astronomical Telescope का, ठीक है। ये आपका यहाँ पे बना हुआ है, देखो यहाँ आपका बना हुआ है, इसको आप यहाँ से देख सकते हैं, M equal to beta by alpha, ये आपका किया हुआ है। एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ होता है कि ट्यूब का जो लंबाई होता है वो F O by F E होता है। और क्यों? क्योंकि ट्यूब इतने से इतना तक ट्यूब लगा रहेगा ना, और देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है, ये एफ ओ के बराबर, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या है, एफ ई के बराबर होता है। और ये पूरा का पूरा क्या ट्यूब है, एल है, तो एल इक्वल टू क्या हो गया, F O by F O plus F E हो गया। तो यहाँ पे दो इन्फॉर्मेशन, दोनों का इस्तेमाल करके आपको सारे क्वेश्चन बनाने हैं। एक तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होगा, क्योंकि यहाँ पे एफ ओ भाई दो चीज दोनों चीज नहीं देगा वो, ध्यान रखिएगा। अगर एफ ओ दे देगा तो ए नहीं देगा वो, और आपको एल दे देगा, तो आप एफ ई निकाल लीजिएगा इसकी सहायता से। एफ ओ अगर दे देगा तो भैया क्या कर लोगे, मैग्निफिकेशन कैसे निकालोगे, एफ ओ सिर्फ नीचे ले रहेगा तो एल में से आप एफ ओ घटा दोगे तो एफ ई निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपका क्वेश्चन आता है, तो इस प्रकार से भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे एक और चीज़ है, एक क्वेश्चन है कि एक दूरदर्शी के शीशे की फोकस दूरी इसमें सौ सेंटीमीटर दे रखा है, नेत्रिका का फोकस दूरी एक सेंटीमीटर दे रखा है, दूरबीन का आवर्धन निकालना, तो क्या होता है, दोनों का रेशियो बस होता है F O by F E, ठीक है। तो सौ होगा तो यहाँ पे सौ आवर्धन आएगा, ठीक है। एक सेंटीमीटर एक मीटर का वस्तु अगर रहेगा तो सौ मीटर का बना देगा ये, ठीक है। इतना ज़्यादा आवर्धित वो कर देता है, ठीक है। समझ में आई बात? कोई तकलीफ किसी को अगर कहीं पे है तो बताएं। अब ये खत्म होना होगा, बस यही दो टॉपिक है, इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। और इसमें बस थियोरेटिकल है, कुछ न्यूमेरिकल नहीं, ठीक है। आपके एन सी ई आर टी बुक में नहीं है, इसलिए मैंने इसमें उतना ही रखा है, क्योंकि ऐसे लॉकडाउन चल रहा है, जितना एन सी ई आर टी में है उतना तो पढ़ लें, आगे तो मैं कभी पढ़ाता ही नहीं हूँ। चलिए आगे देखते हैं। परावर्ती दूरबीन। परावर्ती दूरबीन क्या होता है? परावर्ती दूरबीन तो ये दूरबीन जो ये वाला दूरबीन आपने पढ़ा ना, कौन सा दूरबीन पढ़ा जो अभी पढ़ रहे थे आप लोग, खगोलीय दूरबीन, ये अपवर्ती दूरबीन कहलाता है। जो अभी अभी पढ़ रहे थे आप लोग वो अपवर्ती दूरबीन कहलाता है। आवर्ती दूरबीन इसमें इसलिए कहते हैं कि इसमें दो लेंस लगा होता है, तो एक लेंस अपवर्तन करता है, फिर दूसरा लेंस उसका फिर से अपवर्तन करता है, ठीक है, इसलिए इसको अपवर्ती दूरबीन कहते हैं, ठीक है, रिफ्र, Refractive Telescope कहते हैं। पर एक होता है परावर्ती दूरबीन, इसमें आपका ले, एक लेंस की जगह पे हम एक मिरर लगा देते हैं तो वहाँ पर परावर्तन होता है, इसलिए इसको हम Reflective Telescope कहते हैं, ठीक है। यही चीज़ है बस, इसमें Refractive Telescope रहता है, ठीक है। तो उसको हम लोग देख लेते हैं क्या है भाई, क्या है परावर्ती दूरबीन। तो आधुनिक दूरबीनों में अभिदृश्य के रूप में लेंस के स्थान पर अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। और रीजन है उसका प्रयोग करना क्योंकि लेंस बहुत ही भारी भरकम चीज़ है, वो बहुत बड़े बड़े लेंस बना पाना बहुत मुश्किल है, और अगर तो उसको हैंडल कर पाना बहुत मुश्किल है, वो कहीं भी ठोकर लग के टूट सकता है। लेंस बहुत ही हैवी होता है क्योंकि उसके अंदर मटेरियल भरा होता है ना, तो बहुत हैवी होता है। क्या हमें बहुत बड़े बड़े दूरबीन चाहिए होता है, ठीक है, जो आपका लगा होता है टीवी वगैरह में देखते होगे, फिल्म वगैरह में देखते होगे, क्योंकि बहुत दूर दूर की चीज़ें देखना होता है उसको, ठीक है, तो बहुत हैवी हैवी लगा रहता है, तो उतना बड़ा लेंस लगाओगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही भारी भरकम इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा। तो हम लेंस को इसलिए हम उसको रिप्लेस करना चाहते हैं किससे, मिरर से। मिरर में होता है कि भाई कम से कम इससे मटेरियल अंदर वाला मटेरियल तो नहीं ना है, तो कम से कम उससे तो हल्के हो, तो बहुत ही ईजी होता है, इसलिए हम उसको लिए अवतल दर्पण का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो किसके यहाँ पे करते हैं, तो अभिदृश्यक जो लेंस होता है, अभिदृश्यक लेंस को हटा के क्या लगा लेते हैं, अवतल दर्पण लगा लेते हैं, ठीक है, ताकि वर्ण विपथन भी इसमें कम हो जाता है और अन्न विरूपण भी कम हो जाता है। वर्ण ये वर्ण विपथन क्यों होता है? तो मैंने लेंस बताया था कि लेंस भी प्रिज्म की तरह काम करता है और वो भी रंगों में वो कलर को तोड़ने लगता है, ठीक है, तो इससे भी काम बन जाता है कि भैया ये कलर को नहीं तोड़ेगा, ठीक है। तो एक फायदा ये हो गया कि वर्ण विपथन भी नहीं हुआ, अन्न विरूपण भी नहीं हुआ। ऐसे दूरबीनों को परावर्ती दूरबीन कहते हैं, ठीक है। इससे क्या क्या लाभ है भाई, तो देखो मैंने पूरा लाभ लिखा रखा, तो ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है कि भाई परावर्ती दूरबीन के क्या क्या लाभ हैं, यही आएगा क्वेश्चन, आएगा तो आएगा, ठीक है। तो उसी को मैंने लिख रखा था टू the point, exam यही आएगा, यही जाके चिपका देना, इतना जाके लिख देना, पूरे के पूरे दो नंबर देगा, दो नंबर से ज़्यादा का नंबर का आएगा भी नहीं है, ठीक है। परावर्ती दूरबीन के बारे में दो नंबर से ज़्यादा नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा दे दिया, बदमाशी कर दिया, देगा ही नहीं, कोई चांस ही नहीं है, पाँच नंबर में वो दे ही नहीं सकता है, ठीक है। रीजन क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पाँच नंबर पूछने के लिए है उससे, ये आलतू फालतू चीज़ क्यों पूछेगा। तो देखिए क्या है कि वर्ण विपथन नहीं होता है। सबसे पहला फायदा क्या है कि वर्ण विपथन, मैंने ऊपर भी लिखा है कि वर्ण विपथन नहीं होता है, ठीक है, वो गोलीय विपथन नहीं होता। अन्य विरूपण में क्या है, गोलीय विपथन नहीं नहीं होता है। तीसरा, लेंस की तुलना में दर्पण कम भारी होता है, ये भी मैंने बताया। तो ये तीन विशेष प्रकार के लाभ होते हैं जिसके कारण हम परावर्ती दूरबीन का इस्तेमाल करते हैं, अपवर्ती दूरबीन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। अब हमको जितने भी है आपका दूरबीन आता है, खगोलीय दूरबीन आता है, सबके सब जगह पे हम परावर्ती दूरबीन का इस्तेमाल करते हैं। वहाँ पे लेंस, अभिदृश्यक लेंस को हटा के हम अपवर्तन दर्पण लगा देते हैं, अवतल दर्पण लगा देते हैं, ठीक है। अब इसी से एक आता है कैसग्रेन दूरदर्शक, दूरदर्शक या दूरबीन। कैसग्रेन भी एक परावर्तिक यही चीज है कि कुछ नया चीज है, ये परावर्ती दूरबीन है ना, इसी का एक स्पेशल केस है ये कैसग्रेन दूरदर्शक, ठीक है। ये क्या होता है भाई उसको देख लेते हैं, इसका भी फोटो आपका एन सी ई आर टी में बना, वहीं से मैंने फोटो टेपा है। कैसग्रेन दूरदर्शक साधारण परावर्तित दूरबीन जो मैंने अभी भी पढ़ाया वो परावर्तित दूरबीन था, मैं प्रति दर्पण के फोकस बिंदु पर बैठना पड़ता है तो तकलीफ है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि भैया हमें जो दर्पण हमने लगाया है अवतल दर्पण, उसके फोकस पे हमें फोकस बिंदु पर बैठना पड़ता है, ठीक है। इस समस्या के समाधान के लिए पहले आप देखते हो कि पहले के जो थोड़ा सा पुराना मूवी वाला देखोगे तो एक बहुत बड़ा इंस्ट्रूमेंट होता है, बहुत बड़ा घर होता है, दूरबीन होता है ना, दूरबीन का बड़ा घर होता है और यहाँ पे एक चेयर लगा तो होता है, ठीक है। तो एक फोकस पे उसको हर वक्त बैठना होता है। पर समस्या के समाधान के लिए अब क्या कर दिया गया, समाधान के लिए फोकसित होने वाले प्रकाश को किसी अन्य दर्पण दर्पण द्वारा विक्षेपित कर दिया जाता है, जिसे हम कैसग्रेन दूरदर्शक कहते हैं। तो इसमें भी वही चीज़ आता है, पर एक और दर्पण लगा के हम उसको विक्षेपित करके हम वहीं पे ना बैठे, कहीं और बैठ जाए, इसके लिए हम एक और दर्पण लगा के हम उसको इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कैसग्रेन दूरबीन आपका बना हुआ है, कैसग्रेन दूरबीन भी आपका एक परावर्ती दूरबीन नहीं होता है, ठीक है। ये आपका अभिदर्शक दर्पण है, अभिदर्शक लेंस की जगह पे हमने क्या रख रखा है, दर्पण रख रखा है। दर्पण मैंने ऐसे से कर रखा है, तो ये पूरा दर्पण है, ठीक है। और ये आपका नेत्रिका है, नेत्रिका है, नेत्रिका आपका क्या होता है, लेंस होता है, ठीक है। नेत्रिका लेंस होता है। ऑब्जेक्ट भाई कहीं इधर कोई चांद तारा कुछ भी देखना है हमको, लोग यहाँ से आंख लगा के देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से देखा तो यहाँ से लाइट रे, ठीक है, लाइट रे आया, यहाँ टकराया, ये क्या है, दर्पण है, दर्पण है। ये दर्पण क्या कहेगा, ये परिवर्तित कर देगा, परिवर्तित करके यहाँ डाला, ठीक है, रे को ये यहाँ डाला, और फिर ये रे कहाँ चला गया, यहाँ चला गया। और यहाँ आप लाख लगा के बैठे हो तो आपको ये सब के सब क्या हो जाएगा, दिख जाएगा। अब कितना गुना दिखेगा ये सब आपको पढ़ना नहीं है, बस कैसग्रेन में बस ऐसा ही कहानी लिखा हुआ था, इतना ही पढ़ना है, ठीक है, इतना ही पढ़ना है। इसका लाभ मैंने एक्स्ट्रा आपको बता दिया कि ये छोटे दूरदर्शक में बड़ी फोकस दूरी होती है, एक छोटे दूरदर्शक में फोकस दूरी जो होती है वो बहुत बड़ी होती है, ठीक है। तो इतना चीज़ आप लोग पढ़ लिए, इतना ही पढ़ना था, आपका पूरा ऑप्टिक्स खत्म हो गया। ऑप्टिक्स में आपका जो रे ऑप्टिक्स था, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट था, ये आपका पूरा का पूरा खत्म हो गया। तो इसको मैं शुरुआत किया था, पूरा यूट्यूब पे एक एक वर्ड आपका अपलोडेड है, जो नहीं देखे इसका पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ होगा। आप मेरे चैनल के नाम पर क्लिक कीजिएगा, नीचे शो हो रहा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग shanti classes, उस पर आप जाइएगा तो प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए, वहाँ जाके आप किरण प्रकाश के वाले प्लेलिस्ट को खोलिए, वहाँ पे live one two live three सब सब मैंने लाइव किया है और सारे वीडियो एक एक करके सारे अपलोडेड हैं, ठीक है। पूरा का पूरा ऑप्टिक्स मैंने खत्म कर दिया। इसके आगे ऑप्टिक्स है वेव ऑप्टिक्स, उसको हम फिर कभी देखेंगे, ठीक है। इस पर रिस्पॉन्स दूसरा नहीं मिलता, आप लोग शेयर नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, ऐसे ही भाग लेते हो और वीडियो को लाइक भी नहीं करते हो, ठीक है। अब इसको चूंकि मैंने शुरू किया तो इसको मुझे खत्म करना ही था, तो खत्म फॉर्मेलिटी अपना निभा दिया, ठीक है। पर इसको अगर आप लोग अधिक से अधिक शेयर करोगे, अधिक से अधिक लोग देखेंगे, तो मैं और भी मोटिवेट होकर और बेहतर से बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। क्योंकि आप देखते हो इंटरनेट का कभी समस्या हो जाती है, कुछ का समस्या हो जाता है, तो काफ़ी मेहनत किया जाता है, इतना नोट्स बनाना पड़ता है, फिर उसको रिकॉर्ड करना पड़ता है, फिर अपलोड करना पड़ता है, इंटरनेट का अलग से डेटा, ठीक है। तो थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए होता है कि आपको बस वीडियो को लाइक करना होता है, जिसमें ना पैसा लगता है ना कुछ लगता है, चैनल को सब्सक्राइब करना होता है उसमें भी पैसा नहीं लगता है। इससे क्या होता है कि वीडियो की रैंकिंग बढ़ जाती है, रैंकिंग बढ़ती है तो और ज़्यादा लोगों को शो होता है, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा लगता है कि भाई वीडियो बना रहे हैं तो लोग देख रहे हैं। अब आप लोग लाइक नहीं करोगे तो वीडियो को लगता है कि भाई फालतू का है, यूट्यूब समझता है बेकार का है, कोई लाइक करता है तो ऐसे ही बना दिया है, तो वो उस वीडियो को दिखाता नहीं है किसी को, ठीक है। तो इसको आप लोग थोड़ा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में इतना ही था, ठीक है। और इसको शेयर कर दीजिए जहाँ पे भी आप हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, जहाँ पे भी आप जो भी एजुकेशनल ग्रुप में शेयर कर दीजिए। और कमेंट में जब ये वीडियो खत्म हो जाएगा उसके बाद कमेंट में, लाइव चैट में मत, लाइव चैट वाला चीज़ जैसे ही वीडियो खत्म होता है, लाइव खत्म होता है, वैसे लाइव चैट आपका खत्म हो जाता है। तो कमेंट में आप लोग मुझे बता दीजिएगा कि अगला चैप्टर कौन सा शुरू करना है, ठीक है। सब लोग कमेंट करके बता दीजिएगा ताकि उसके अनुसार मैं डिसाइड करूँ कि कौन सा चैप्टर शुरू करना है, उसका नोट्स वगैरह प्रिपेयर करूँ और फिर उसको हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही था आज के लाइव क्लासेस में। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।
इसको मुझे उम्मीद है कि आप लोग जरूर इसको शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक तो करना ही है आपको, इसको शेयर भी करेंगे। Thank you very much. इस वीडियो में इतना ही था।